करती हूँ, बीच में YOGA की पताका फहराऊँगी। मेरी संकल्प शक्ति सुदृढ़ है, पवित्र है, अबाध्य है। ओम ओम ओम। मैं अपनी संकल्प शक्ति से सब कुछ कर सकती हूँ। ओम ओम ओम। मेरे पास अजय मनोबल है। ओम ओम ओम। हाथ की ज्ञान मुद्रा छोड़ेंगे, आँखें खोल सकते हैं। हरिओम।
Thank you Sandhya ji. अच्छा, कल मैं एक ग्रुप में एक पेपर शेयर की थी आपके साथ, मॉड्यूल वैलिडेशन का लिंक मिला था आप सभी को?
सुबह था
जी
Yes ma'am.
जी मैम।
मैम शायद।
हाँ, तो वो पेपर देखा था आप, आप लोगों ने? वो कैसे मॉड्यूल बनाते हैं, कैसे उसको वैलिडेट करते हैं, इंटर रेटर रिलायबिलिटी क्या, वो उस पेपर में सब कुछ बहुत अच्छे से दिया हुआ है।
हाँ मैम, देखा था।
तो वो समझ में आया पढ़ के?
हाँ मैम, क्लियर था।
क्लियर था। आ, कैसे कैसे था उसमें बताइए स्टेप। अगर इंटर रेटर रिलायबिलिटी हम करते हैं तो कैसे कैसे, सबसे पहला प्रोसेस क्या होता है?
बहुत सारे टेस्ट थे, सीक्वेंस ऑफ टेस्ट थे उसमें।
हम्म।
हर इंडिविजुअल आसन का है ना, इंडिविजुअल जो भी हमने उनको कॉम्बिनेशन बनाया है उन सबकी रेटिंग थी।
और ठीक है, तो आ, वो समझ में आया कि उसमें कैसे किया है? जैसे कि इंटर रेटर रिलायबिलिटी उस दिन पढ़ रहे थे, तो देखिए उस दिन हम लोगों ने थ्योरी पढ़ा, जब आप प्रैक्टिकली देखेंगे ना तो ये चीज बिल्कुल क्लियर हो जाएगा आपको। इसीलिए वो पेपर मैं शेयर की थी और इसी तरह का आपको पांच पेपर भेजूंगी मैं, ताकि ये चीज आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाए। ठीक है?
पैटर्न तो बिल्कुल आ गया कि क्या पैटर्न था, बट हाँ बहुत सारी चीजें जो पढ़ी नहीं है तो वो समझ आई, बट उतना ही जितना आपने बताया उतनी ही समझ आई।
हाँ। हम्म। अच्छा, तो एक बार देख ले उस पेपर को। सब लोग पढ़ के आए या नहीं पढ़ के आए?
Sure ma'am.
देखिए अगर नहीं पढ़ के आए हैं तो फिर वो फिर देखने में समझ में नहीं आएगा, फिर वही वाली बात हो जाएगी कि थ्योरी थ्योरी सही लगेगा। सब लोग देख के आए हैं उस पेपर को?
मैम देख कर आए हैं, पर वो उतना डीप में पूरे अच्छे से नहीं पढ़े हैं।
अच्छा, मैं एक बार डिस्कस कर लेती हूँ, इससे आपको लिटरेचर रिव्यू करने में आसानी हो जाएगी। ठीक है, एक बार उस पेपर को हम डिस्कस कर लेंगे तो लिटरेचर रिव्यू में आपको दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, तो मैं ऐसा करती हूँ, एक बार उस पेपर को मैं डिस्कस कर लेती हूँ आपके साथ।
Okay ma'am.
ठीक है।
पेपर दिख रहा है सबको आपको? स्क्रीन दिख दिख रही है मेरी?
Yes ma'am.
Development and validation of yoga module.
हाँ जी मैम।
देखिए ये YOGA मॉड्यूल बनाया गया है, ठीक है। और जो हमने इंटर रेटर रिलायबिलिटी पढ़ा था, अगर हमें कोई मॉड्यूल बनाना है अपने रिसर्च के लिए तो उसमें जो रिलायबिलिटी यूज होती है उसको हम लोग इंटर रेटर रिलायबिलिटी बोलते हैं, ठीक। जो प्रोसेस हमने पढ़ा था सेम वही प्रोसेस आपका इस पेपर में दिया हुआ है, ठीक है। अब देखिए ये एंगर मैनेजमेंट पे है। अच्छा इसमें बताइए कि डिपेंडेंट वेरिएबल क्या है? आपको टॉपिक पर के समझ में आ रहा है कौन सा डिपेंडेंट वेरिएबल है, कौन सा इंडिपेंडेंट वेरिएबल है?
मैम एंगर मैनेजमेंट डिपेंडेंट है।
हाँ ठीक है, वेरी गुड। और independent?
Yoga module.
Yoga Yoga module.
Yoga model.
Very good, ठीक है। YOGA मॉड्यूल हम दे रहे हैं, ये इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, ठीक है। और एंगर जो है हम जो नाप रहे हैं ये मेरा डिपेंडेंट वेरिएबल है। और जो पॉपुलेशन है वो कौन है?
Adolescent.
Adolescent, very good, ठीक है। चलिए तो अब इसको देखिए, पेपर हम देखते हैं। ये तो हाईलाइट्स है कि इस पेपर की हाईलाइट्स क्या है। हर जर्नल का ना लिखने का तरीका होता है, जैसे ये कॉम्प्लीमेंट्री थेरेपी, ये देखिए जर्नल का नाम है कॉम्प्लीमेंट्री थेरेपीज इन मेडिसिन, ठीक है। तो ये आपका जो है यहाँ पे
एक मिनट।
ये आपका यहाँ पे हाईलाइट्स है, ठीक है। हाईलाइट्स मतलब हो गया ये पेपर आपका जो यूनिकनेस देखिए क्या है कि first kind of study to develop yoga module for anger management. इसका मतलब इसके पहले एंगर मैनेजमेंट पे कोई भी YOGA मॉड्यूल किसी ने रिसर्चर ने बनाया नहीं है, ठीक है। Anger management techniques derive from Indian traditional text, जो ये टेक्निक्स सब लिए गए हैं वो सब तो देखिए जब भी हम आसना प्राणायाम देते हैं तो वो टेक्स्ट बुक से लेते हैं, यानी तो साइंटिफिक लिटरेचर से लेते हैं, मतलब जो हम लोग लिटरेचर रिव्यू करते हैं, ठीक है। ये सब चलिए, ये सब तो अच्छा, ये कौन सा एब्स्ट्रैक्ट है? मैं उस दिन आपको बताई थी दो तरह के एब्स्ट्रैक्ट होते हैं। ये कौन सा एब्स्ट्रैक्ट है?
अनस्ट्रक्चर्ड।
ये अनस्ट्रक्चर्ड है।
स्ट्रक्चर्ड है मैम।
ओह, और नीचे भी है।
है ये।
मैम मटेरियल एंड मेथड्स नहीं आएगा ना,
हाँ, ये स्ट्रक्चर्ड
स्ट्रक्चर्ड।
स्ट्रक्चर्ड आएगा ये जो।
नहीं नहीं, देखिए इसका हेडिंग है ना, अगर इसमें ये हेडिंग नहीं होता ना, अगर ये डायरेक्ट एक कहानी की तरह लिखा होता तो ये अनस्ट्रक्चर्ड बोलते हैं। लेकिन इसमें जो है कैसे, ये है आपका बैकग्राउंड, मटेरियल एंड मेथड, रिजल्ट, अगर ये सब कुछ नहीं लिखा होता तो ये अनस्ट्रक्चर्ड होता।
हाँ।
लेकिन ये स्ट्रक्चर्ड इसलिए है क्योंकि इसको जो है पार्ट वाइज दिया गया है, बैकग्राउंड का इसमें हेडिंग है इस इस एब्स्ट्रैक्ट में। बहुत सारा एब्स्ट्रैक्ट देखेंगे कि उसमें बिना हेडिंग का ही वो कहानी की तरह लिख लिख देते हैं कि इस पेपर के अंदर क्या है। ये शॉर्ट फॉर्म है, समझिए। अगर मान लीजिए आपके पास बहुत टाइम नहीं है तो इस पेपर में क्या क्या कंक्लूजन निकला है, क्या रिजल्ट निकला है, क्या मटेरियल मेथड है, ठीक है, क्या बैकग्राउंड है, ये आपको ये पेपर एब्स्ट्रैक्ट जो होता है ना, क्योंकि पेपर बहुत बड़ा होता है, दो तीन पेज का होता है, तो जब आप एब्स्ट्रैक्ट पढ़ते हैं तो उस पेपर के अंदर क्या है वो आपको शॉर्ट फॉर्म में बना बताया जाता है, ठीक है। बैकग्राउंड मटेरियल मेथड, तो इसको स्ट्रक्चर्ड एब्स्ट्रैक्ट बोलते हैं। क्लियर है सभी को, स्ट्रक्चर्ड और अनस्ट्रक्चर्ड?
यस मैम तो जो
Yes ma'am.
जी मैम।
जो स्ट्रक्चर्ड होगा मैम वो थोड़ा सिस्टमैटिक होगा।
बिल्कुल, वो सिस्टमैटिक होगा। वो देखिए इसमें एक हेडिंग है ना, बैकग्राउंड क्या है, मटेरियल मेथड। अगर ये अनस्ट्रक्चर्ड होता तो ये सब नहीं लिखा होता, ये कहानी की तरह बना दिया होता, वो सब कुछ इकट्ठा दे देते, उसको जो है ना स्ट्रक्चर्ड नहीं करते, फिर उसमें हेडिंग नहीं होता, ठीक है। आगे समझ में सबको, स्ट्रक्चर अनस्ट्रक्चर। हर पेपर की सबसे पहले एब्स्ट्रैक्ट लिखा जाता है, और जो भी पेड पेपर होता है ना, मान लीजिए अगर ये, ये तो जो है ओपन एक्सेस है, ठीक है, ये पेपर ओपन एक्सेस है, इसमें सब कुछ दिया हुआ है, इसमें कुछ भी जो है देखिए यहाँ लिखा हुआ है ना, दिख, दिख रहा है आप सभी को, कर्सल दिख रहा है मेरा?
Ji ma'am.
Yes ma'am open access.
तो ये यहाँ ओपन एक्सेस लिखा है ना, ओपन एक्सेस पेपर है ये, ओपन एक्सेस है ना यहाँ लिखा हुआ।
Yes yes ma'am.
अगर जो पेपर में हंड्रेड परसेंट दिया हुआ है, ठीक है, उसको ओपन एक्सेस बोलते हैं। मतलब इन्होंने क्या मॉड्यूल बनाया है, मतलब इस, इस पेपर में आपको सब कुछ मिलेगा, आपको कोई पे करने की जरूरत नहीं है, आपको कुछ ऐसा करने का जरूरत नहीं है। और मान लीजिए अगर ये ओपन एक्सेस नहीं होता, ये पेड होता कि आपको इस पेपर को पढ़ना है तो आपको कुछ डॉलर में पेमेंट करना होगा, ठीक है, तो इसमें सिर्फ एब्स्ट्रैक्ट आपको मिलता, पेपर का सिर्फ एब्स्ट्रैक्ट दिया दिया होता, फिर आपको कुछ भी उसमें जो है ना ये डिटेल जो है ना, फिर यहाँ से देखिए है ना, इंट्रोडक्शन कितना बड़ा है, ये मॉड्यूल कैसे डिजाइन किया गया है, मटेरियल मेथड, ये बहुत बहुत सारे चीज है ना इसमें, तो ये आपको नहीं मिलता, फिर आपको यहीं पे आकर के आपकी पेपर खत्म हो जाती है अगर ये ओपन एक्सेस नहीं होता तो, सिर्फ उसमें एब्स्ट्रैक्ट दिया होता आपको, ठीक है। तो अब ये देखिए कीवर्ड्स दिए हुए हैं, मतलब इस कीवर्ड को ही सर्च करके इस पेपर को लिखा गया है। जो रिसर्चर का कीवर्ड है वो है योगा मॉड्यूल, एंगर मैनेजमेंट और एडोलेसेंट, और जहां पे हुआ है, मैंने कीवर्ड्स मेरे उसमें साइट्स में दिए हुए हैं कि कीवर्ड्स कैसे कैसे बनते हैं, ठीक है। जो इंटरवेंशन है, आपका डिपेंडेंट वेरिएबल है जिसको आपको नापना है, जो आपका सैंपल है, ठीक है, ये आपका कीवर्ड्स बनाने का तरीका होता है। अब ये देखिए ये इंट्रोडक्शन लिखा हुआ है, तो ये आपको पूरा पढ़ना होगा। इंट्रोडक्शन बहुत मेन होता है किसी भी पेपर का। आपको लिटरेचर रिव्यू करना है, आपको टाइटल समझ में आ गया, अगर टाइटल है तो टाइटल ये है, development and validation of yoga module for anger management in adolescent, ये टाइटल हो गया आपका। ये जर्नल का नाम हो गया कॉम्प्लीमेंट्री थेरेपी इन मेडिसिन। ये कीवर्ड्स का भी मैंने आपको दिया है, कीवर्ड्स ये हो गए आपके।
देखिए मटेरियल और मेथड क्या होता है? मटेरियल और मेथड क्या होता है? जैसे कि मैं उस दिन आपको पढ़ाई थी ना कि the purpose of the study is to develop a yoga module for anger management for the secondary school children. ठीक है, तो सबसे पहले क्या किया गया है, एक YOGA मॉड्यूल बनाया गया है। किसके प्रिंसिपल पे? ये ए आई ए वाई टी बोलते हैं, integrated approach of yoga techniques. ठीक है, तो इसमें क्या होता है, जो हम लोग तैत्तिरीय उपनिषद में पढ़े हैं ना, पंचकोश होता है, मतलब पांच कोश है हमारे शरीर में। ठीक है, जैसे अन्नमय कोश के लिए हमारा आसना है, प्राणमय कोश के लिए प्राणायाम है, मनोमय कोश के लिए, इस तरह करके डिफरेंट डिफरेंट कोश के लिए डिफरेंट डिफरेंट थेरेपी है। ठीक है, तो ये जो YOGA मॉड्यूल बना है ये इसी टेक्निक पे बना है, इसी को integrated approach of yoga techniques बोलते हैं। ठीक है, validation of module by expert. हम लोग इंटर रेटर रिलायबिलिटी में पढ़े थे। पहले क्या हुआ कि हम लोग पांच कोर्स को लिए और पांचों कोर्स में जो जो, जैसे कि आसना जो है हमारा अन्नमय कोर्स हो गया, प्राणा प्राणायाम हमारा प्राणमय कोर्स कोर्स हो गया, मनोमय कोर्स के लिए मेडिटेशन टेक्निक्स हो गए, ठीक है, फिर आपका आनंदमय कोर्स के लिए कर्म YOGA हो गया। तो इस तरह करके जो है हमारा जो है पांच कोसा होता है और इसी पांच कोसा के ऊपर जो है इस मॉड्यूल को बनाया गया है, इसी को देखते हुए। ठीक है, उसके बाद ये मॉड्यूल जब तैयार हो गया है, जब इसमें जो है तीस प्रैक्टिस, बीस प्रैक्टिस, जितने भी प्रैक्टिसेस दिए होंगे उसको वैलिडेट कराया गया। उस दिन हमने पढ़ा था ना validation of module by expert. ठीक है, ये हमने पहले अपना एक मॉड्यूल बना लिया, फिर उसका वैलिडेशन हमने एक्सपर्ट से कराया।
हम्म।
एक्सपर्ट कौन कौन होते हैं?
गाइड वगैरह।
पर तो
हाँ बताइए।
प्रैक्टिशनर्स।
हाँ, जो एक्सपर्ट एक्सपर्ट उनको बोलेंगे जो YOGA की फील्ड में जिनको YOGA आता हो, उसी से कराना है। जैसे पीएचडी स्कॉलर हो गए, एमएससी वाले हो गए, थेरेपिस्ट हो गए, ठीक है, प्रोफेसर्स हो गए, ये सब क्या है, हम पेपर में इसको लिखेंगे, आपको कहीं लिखा हुआ मिलेगा, ये देखिएगा कि इन्होंने एक्सपर्ट में किसको किसको शामिल किया है। फिर उसके बाद हम पायलट स्टडी करते हैं, किस लिए करते हैं, feasibility of the module and also check the initial effectiveness. ठीक है, यही था आपका इंटर रेटर रिलायबिलिटी, इतना ही था ना कि हम मॉड्यूल बनाते हैं, फिर उसमें एक्सपर्ट वैलिडेशन कराते हैं, एक्सपर्ट वैलिडेशन के बाद जो है इसमें बस एक सीवीआर रेशियो, वो बाद में आपको मिल, मिल जाएगा इस पेपर में। सीवीआर रेशियो मैं दिखाती हूँ कैसे निकालते हैं। ये देखिए है ना, 26 एक्सपर्ट। अब 26 एक्सपर्ट में कौन कौन था? 6 YOGA प्रैक्टिशनर थे जो YOGA करते हैं, थेरेपिस्ट थे, 4 YOGA प्रोफेसर थे, 4 यो, YOGA रिसर्च स्कॉलर थे, 10 साइकोलॉजिस्ट थे और 2 एडोलेसेंट काउंसलिंग एक्सपर्ट थे। ठीक है, मैंने कहा ना एक्सपर्ट हमें लिखना होता है कि जितने एक्सपर्ट मैंने माना है तो मेरे एक्सपर्ट मेरे मॉड्यूल को किन लोगों ने वैलिडेट किया है। तो देखिए ये डिटेल लिखा हुआ है ना यहाँ पे, सिक्स YOGA दिख दिख रहा है ना सबको? स्क्रीन छोटी तो नहीं लग रही है आपको? ठीक। चलिए तो ये आपका ये सारा डिटेल में दिया हुआ है six yoga practitioners and therapist four yoga professor four yoga research scholar ten psychologist two adolescent ठीक है ना? तो ये आपका मॉड्यूल तैयार होता है और जो एक्सपर्ट होते हैं ये ट्वेंटी सिक्स एक्सपर्ट है ठीक है? अब देखिए यहाँ सीवीआर रेशियो आप लोग उस दिन पूछ रहे थे ना मेरे से। देखिए यहाँ जो है content rationality of the module was calculated using lossy content validity sorry lossy lossy content validity ratio ठीक है? तो ये सीवीआर रेशियो क्या है? Level of item among expert in the panel ठीक है? तो अब इनका जो है कितने कितने लोगों ने वैलिडेट किया है? कितने एक्सपर्ट ने? 26 ने वैलिडेट किया है ना? यहाँ लिखा हुआ है ना सबसे पहले लाइन
Yes.
ठीक है? ये देखिए अब उसके बाद देखिए ये 26 लोगों ने किया है और इनका जो मॉड्यूल है इसमें क्या क्या है? Opening and closing prayer posture and breathing meditation knowledge point knowledge point में ज्ञान YOGA हो गया और होम प्रैक्टिसेस उन्होंने अपने मॉड्यूल को पाँच भाग में डिवाइड किया हुआ है। ठीक है? देखिए अब मैं आपको जो दिखाना चाह रही हूँ मैं दिखाना चाह रही हूँ कि आपका रिज़ल्ट कैसे किया गया है। ये देखिए यहाँ पे। Uh, out of 18 practices in the framework, 12 practices were validated by 8 expert and 6 practices were validated by 14 expert. As per the uh, lossy CVR ratio, the minimum value of 8 expert is uh, 0.0.75 and 14 expert is uh, 0.15. ठीक है? तो CVR calculated for all the practices which are presented in the table. देखिए अब इनका CVR कितना है? CVR ratio कितना है? अगर 26 लोगों ने आ, कि, कितने थे? 26 थे ना?
मैम।
Yes ma'am.
हाँ
हाँ, ट्वेंटी सिक्स
ठीक है तो 26 ये जो है लॉग टेबल की तरह होता है।
और एटीन।
जैसे 26 एक्सपर्ट का सीवीआर रेशियो 0.75 आया होगा ये पहले से दिया होता है ये लॉग टेबल की तरह जैसे हम लॉग टेबल देखते हैं ना कि इसका वैल्यू कितना है ठीक है? तो इसी तरह ये सीवीआर रेशियो आपका 0.75 आया है ठीक है? और जो नंबर ऑफ़ कितने लोगों ने वैलिडेट किया है ये पहला वाला सात लोगों ने वैलिडेट किया हुआ है। हेलो?
आएगी बाबू दो बजे।
मैम पेज नीचे कीजिए, पेज टेबल का पेज नहीं दिख रहा है।
जाओ तेरा लंच टाइम।
पेज नहीं दिख रहा आपको? सबको नहीं दिख
रोशनी जी आपका माइक बंद कीजिए।
रोशनी जी माइक माइक बंद कीजिए।
रोल नहीं।
हाँ रोशनी जी प्लीज माइक बंद कीजिए।
देखिए ये एन ई क्या है, number of expert indicating essential. जैसे मैं आपको क्वेश्चन दी थी ना, लाइकेट स्केल आप में क्या था जब आपने सर्वे फॉर्म भरा था, strongly agree, very agree, not agree, इस तरह का क्वेश्चन था ना। तो जो हम इसमें पूछते हैं वो पूछते हैं इसेंशियल, एक्सट्रीमली इसेंशियल, और देखिए लाइकेट स्केल में जीरो से फोर तक का इन्होंने यूज किया है, ठीक है। जो कैपिटल एन है वो टोटल नंबर ऑफ एक्सपर्ट है, यहाँ कैपिटल एन दिया हुआ है ना, capital N total number of expert. तो ये देखिए ये कैपिटल एन जो नंबर ऑफ एक्सपर्ट कितने हैं, ये एट है। इसको बाद में जब एट, एट लोगों से इनको ओपिनियन मिला तो फिर से इन्होंने रिव्यूड कराया, ठीक है। तो एट और प्लस फोर्टीन कितने हो गए,
Twenty two.
Twenty two.
Eight plus fourteen,
sixteen होना चाहिए।
ठीक है। ये देखिए आप, तो ये N is equal to total number of expert. तो ये देखिए टोटल नंबर ऑफ एक्सपर्ट जो है इसमें ट्वेंटी टू है। ये आठ, मतलब पहले इन्होंने आठ लोगों से वैलिडेट कराया तो जरूर इनको कुछ ओपिनियन मिला होगा कि ये भी ऐड करो, वो भी ऐड करो, ये भी होना चाहिए। फिर उस ओपिनियन को फिर इन्होंने वैलिडेट कराया, इसीलिए लिखा हुआ टेक्निक रिव्यूड बाय फोर्टीन एक्सपर्ट, ठीक है। फिर जब इनको सजेशंस मिले होंगे ना, तो फिर इन्होंने तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह करके जो है ये फिर, फिर ऐड करके फिर चौदह, चौदह लोगों से कराया, ठीक है। तो यहाँ कंटेंट वैलिडिटी रेशियो क्या आया है, देखिए अगर इन्होंने आठ लोगों से कराया है तो जीरो पॉइंट सेवन फाइव आया है, लेकिन अगर इन्होंने चौदह लोगों से कराया है तो देखिए यहाँ अलग अलग इनका आया है कंटेंट वैलिडिटी रेशियो। एक मिनट रुक जाइए, ये देखिए इनका सीवीआर रेशियो क्या है, आ, इन्होंने एक सीवीआर रेशियो लिया होगा। देखिए इनका जो है ना ये सीवीआर रेशियो जो लेके चली है वो लॉग, लॉग टेबल में होगा, ये इतने एक्सपर्ट के लिए होगा। जैसे यहाँ आठ लोगों ने किया है, फिर यहाँ पे चौदह लोगों ने किया है, ठीक है। तो इनका जो सीवीआर रेशियो जैसे मान लीजिए यहाँ जीरो पॉइंट सेवन फाइव है, तो या नहीं तो जीरो पॉइंट सेवन फाइव होना चाहिए, या नहीं तो इससे मीन्स इससे ज्यादा होना चाहिए, कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। देखिए यहाँ पे इन्होंने ये लिखा है कि out of 18 practices in the framework, 12 practices were validated by 8 expert and 6 practices were validated by 14 expert. As per the Rossi CVR ratio, the minimum value for 8 expert is zero point seven five and 14 expert is zero point five one. इसका मतलब जो मिनिमम वैल्यू होगा ना, एट एट एक्सपर्ट वाले में वो वैल्यू होना चाहिए 0.75 या इससे ज्यादा होना चाहिए, ठीक है। इससे कम होगा तो उस प्रैक्टिस को हम हटा देंगे, ठीक है। कैलकुलेशन करके अगर 0.75 से कम आएगा तो उस प्रैक्टिस को हम हटा हटा देंगे। अगर इससे ज्यादा, और ये भी हमेशा जीरो टू वन में ही आता है, ये जब भी आएगा ना जीरो टू वन में आएगा, ठीक है। और 14 प्रैक्टिसेस के लिए 0.51 होना चाहिए, नहीं तो इससे ज्यादा होना चाहिए। अगर इससे कम आएगा तो इसको हम हटा हटा देंगे, ठीक है। आ रहा है समझ में? देखिए यहाँ नंबर ऑफ एक्सपर्ट आठ है और इसमें जो है जब इसको रीवैलिडेट कराया गया है तो यहाँ चौदह है। तो चौदह के लिए रिसर्चर ने कितना लिया है, जो सीवीआर रेशियो लिया है वो जीरो पॉइंट सेवन सेवन, आठ के लिए जीरो पॉइंट सेवन फाइव है और चौदह के लिए जो है जीरो पॉइंट फाइव वन है, ठीक है। जीरो पॉइंट अगर आठ एक्सपर्ट का मिनिमम इतना, मतलब इससे कम नहीं होना चाहिए, इससे ज्यादा हो जाए कोई बात नहीं है, लेकिन जब हम कैलकुलेशन करेंगे वैल्यू तो इससे कम नहीं होना चाहिए। तो उन्हीं प्रैक्टिसेस को हम शामिल करते हैं, ठीक है।
मैम प्रैक्टिसेस का मतलब जो हमने मॉड्यूल बनाया उसकी प्रैक्टिसेस।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, जो प्रैक्टिसेस का मतलब जो हमने मॉड्यूल बनाया है, जैसे मॉड्यूल में देखिए ये है ना, कितने कितने सारे हैं, शशांक आसन है, जब किसी को एंगर मैनेजमेंट होता है तो देखिए ये लिखा है टेक्निक्स, तो इसमें क्या क्या दिया हुआ है, आसन में शशांक आसन है, भुजंग आसन है, अधोमुख है, फिर तिर्यक तारा आसन है, ऑस्ट्रिच पोज है, वृक्षासन है, पश्चिमोत्तान, ये सारा मिला के एक YOGA मॉड्यूल बनाना एंगर मैनेजमेंट है, ठीक है। फिर योगिक कॉन्सेप्ट भी है, क्रीडा YOGA भी है। फिर उसके बाद फिर से जो सजेशंस इनको मिले होंगे, इनको जरूर ये सब सजेशंस में मिले होंगे, तो फिर से इन्होंने चौदह एक्सपर्ट से जो है वैलिडेट कराया और उसमें meditation, physiology and psychology of anger, screening of movie, food and anger, story on anger, homework, ये सारा इंक्लूड किया। उसके बाद जब इन्होंने और चौदह लोगों से वैलिडेट कराया तो इसका मिनिमम कितना आना चाहिए, जीरो पॉइंट सेवन वन, ठीक है। ये देखिए ये जीरो पॉइंट वन फोर है, सॉरी जीरो पॉइंट वन फोर है, कौन सा है जीरो पॉइंट वन फोर में? जीरो पॉइंट वन फोर में है स्क्रीनिंग ऑफ मूवी है ना। तो देखिए इसमें जो है आ, इसमें देखिए एक्सक्लूडेड इन फाइनल मॉड्यूल, इसको एक्सक्लूड कर कर दिया गया है, ठीक है। बाकी ये जितने भी है ये 0.71 से वन परफेक्ट होता है। वन का मतलब हुआ कि 100% लोग इस प्रैक्टिस के लिए अलाउ किए हैं, मतलब 100% जो एक्सपर्ट है, 14 के 14 एक्सपर्ट ने कहा है कि ये प्रैक्टिस देना चाहिए। देखिए वन का मतलब है, नंबर वन का मतलब है कि 100% लोगों ने, मतलब 14 के 14 एक्सपर्ट ने उनको एग्री किया है कि ये चीज देना चाहिए, इस मॉड्यूल में ये होना चाहिए, ठीक है, देखिए इनका तीन प्रैक्टिसेस ऐसा है जिनको हंड्रेड परसेंट लोगों ने कहा है, जैसे वन वन वन, तो इसमें क्या है, मतलब फोर्टीन के फोर्टीन लोगों ने इसको जो है एक्सेप्ट किया है। तो सबसे पहले क्या है, physiology and psychology of anger, उसके बाद है फूड एंड एंगर, और फिर है स्टोरी ऑन एंगर। ठीक है, इसको जो है हंड्रेड परसेंट लोगों ने, हंड्रेड परसेंट एक्सपर्ट ने एक्सेप्ट किया है कि ये प्रैक्टिसेस होना चाहिए। ठीक है, ये पेपर पढ़े आपको, हाँ बताइए।
मैम ये वैल्यू वो लॉग टेबल के आधार पे होती होगी ना?
हम्म। हाँ, ये सीवीआर रेशियो एक लॉग टेबल की तरह होता है, होगा तो मैं आपको भेज भेज दूंगी, है, है मेरे पास। ठीक है, वो लॉग टेबल की तरह होता है कि इत-, अगर चौदह लोगों ने वैलिडेट किया है तो आपका सीवीआर रेशियो zero point seven one आना चाहिए। अगर आपको जो है, अ, आठ लोगों ने वैलिडेट किया है तो आपका जो है, सीवीआर रेशियो zero point seven five आना चाहिए। ठीक है, तो ऐसे जो है हम इसको करते हैं, मतलब ये लॉग टेबल की तरह सीवीआर रेशियो निकालना नहीं होता है, हम ये पहले से कितने नम, मतलब वैलिडेशन कितने लोगों ने किया है उसके बेसिस पे ये पहले से हमें देखना पड़ता है कि अगर आठ लोगों ने किया है तो मेरा जो है सीवीआर रेशियो zero point seven five आएगा, अगर चौदह ने किया है तो जीरो पॉइंट से, ये लॉग टेबल में पहले से दिया होता है। कैलकुलेशन हम सिर्फ इसको करते हैं, हम अपना कैल-, कैलकुलेशन वो फॉर्मूला होता है, जब उस फॉर्मूले से हम कैलकुलेशन करते हैं तो इससे कम नहीं आना चाहिए। अगर फोर्टीन लोगों ने किया है तो इससे कम नहीं आना चाहिए, अगर इससे कम आया तो इसका मतलब आपको उसको ऐड नहीं करना है, उसको हटाना है फिर अपने मॉड्यूल से उस चीज को।
मैम ये जो चार पांच कॉलम्स हैं इसमें एक तो सीवीआर रेशियो है, एक नंबर ऑफ एक्सपर्ट है, और बाकी क्या है ये बाकी के तीन?
ठीक है, हाँ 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 हाँ, ये फॉर्मूला है। जब हम ये बाकी जो है ना, जब हम सीवीआर रेशियो, देखिए सीवीआर रेशियो तो पहले से दिया हुआ है, ये तो रे-, रेडीमेड है, ठीक है, तो इस ये फॉर-, फॉर्मूला है, अभी मैं आगे दिखाऊंगी, अभी आपको इसमें होगा, ठीक है। तो ये फॉर्म-, फॉर्मूला है, इस रेशियो को निकालने के लिए रिसर्चर ने कोई फॉर्मूला यूज किया होगा ना कि इस रेशियो से कम है या ज्यादा है, ठीक है, तो उसी फॉर्मूले को जिसको हम लॉसी फॉर्मूला बोलते हैं, देखिए technique with CVR as per lossy formula, तो ये लॉसी फॉर्मूला हम लगा करके देखते हैं कि हमारा इस रेशियो से कम आ रहा है या इस रेशियो से ज्यादा आ रहा है। अगर इतना और इससे ज्यादा आ रहा है तब एक्सेप्ट करेंगे, अगर इससे कम आ रहा है तो हम रिजेक्ट कर देंगे उस प्रैक्टिस को। ठीक है,
ठीक है मैम।
आ रहा है सबको समझ में?
जी
हाँ मैम आ रहा है।
Yes ma'am.
कोई प्रॉब्लम है या कहीं पे आपको दिक्कत आ रही है तो आप पूछिए, नहीं तो फिर कल को फिर मैं पांच पेपर भेजूंगी ना तो फिर वो नहीं, नहीं समझ में आएगा। अगर कहीं पे भी आपको यहाँ पे दिक्कत आ रही है तो आप मेरे से पूछ सकते हैं। बाकी जो सीवीआर का वो है ना, मतलब जो टेबल है वो मैं भेज, भेज दूंगी आपको।
ठीक है, उसमें आप देखिएगा कि नंबर ऑफ एक्सपर्ट के हिसाब से उसमें ये दिया दिया होता है कि अगर आठ एक्सपर्ट है तो इतना होगा। ये निकालते नहीं है हम लोग, हम फॉर्मूला यूज करते हैं इस रेशियो को देखने के लिए कि इससे कम है कि इससे ज्यादा है। ठीक है, कम है तो हटा दो और इतना और इससे ज्यादा है तो उसको एक्सेप्ट कर लो। ठीक है, तो ये होता है पायलट स्टडी।
मैम
हाँ बताइए।
मैंने कई अ, एक दूसरे पेपर पढ़े थे जब मैं लास्ट सेमेस्टर में थी तो हर एक पेपर में तो ऐसा नहीं होता है ना मॉड्यूल और ये जो होता है ये जो चार्ट वगैरह होता है।
हाँ हाँ। नहीं, आप कभी YOGA मॉड्यूल बनाएंगे ना, आपको हर पेपर इस तरह का ही मिलेगा। जब भी आपको YOGA मॉड्यूल, ये बिल्कुल ये ऐसे ही होता है, ये सिस्टमेटिक प्रोसेस है ना कि पहले आपको मॉड्यूल बनाना है, फिर उसको वैलिडेट कराना है, फिर उसको वैलिडेट करा के उसका सीवीआर रेशियो निकालना है, फिर आपको एक पायलट स्टडी करना है। ये एक प्रोसेस है पूरा। अगर कोई मॉड्यूल डेवलप करना है तो ये सारा हाँ।
हर एक पेपर के टाइटल में YOGA मॉडल नाम होगा क्या मैम?
आ, ये देखिए टाइटल आपके ऊपर डिपेंड करता है।
हेलो।
मैंने कहा था ना जो आपका रिसर्च का टाइटल होगा उससे ज्यादा से ज्यादा चीज पता चलना चाहिए कि आप किस चीज के ऊपर रिसर्च कर रहे हैं। जैसे मान लीजिए इसका टाइटल है development and validation of yoga module for anger management in adolescent, इससे पता चल रहा है ना ये एक इंटरवेंशन क्या है, मेरा YOGA है, ठीक है। और डेवलपमेंट एंड वैलिडेशन किसके, किस चीज के ऊपर किया जा रहा है, एंगर मैनेजमेंट पे, किस पे किया जा रहा है। तो हमारा टाइटल ऐसा होना चाहिए, वो मैं आपको बताई थी ना कि जैसे हमारा पतंजलि योग है, बहुत ज्यादा कुछ समझ मतलब लिखा लिखा होता है, उसी तरह जब भी हम अपना रिसर्च का टाइटल बनाते हैं तो ज्यादा से ज्यादा चीज टाइटल ऐसा होना चाहिए कि आपके टाइटल से पता चलना चाहिए कि ये ये टॉपिक किसके लिए है, क्या मतलब क्या चीज है ये, ठीक है। तो आप जब भी YOGA मॉड्यूल क्रिएट करेंगे तो आपको ये तीन प्रोसेस तो करना ही होगा कि आपको एक YOGA मॉड्यूल बनाना होगा, फिर उसको एक्सपर्ट से वैलिडेट कराना होगा, फिर उसका सीवीआर रेशियो निकालना होगा, ठीक है। फिर उसके बाद आपको एक पायलट स्टडी करनी होगी। ये आप जितना भी, मैं आपको पांच पेपर भेजूंगी, आप देखिएगा पांच पेपर में सब में यही दिखेगा आपको, पांचों में ये प्रोसेस। आप जब भी कुछ मॉड्यूल डिजाइन करती है किसी भी डिजीज के ऊपर, किसी चीज के ऊपर, तो आपको ये पांच, मतलब ये जितनी भी जो तरीका है ना, जो तीन प्रोसेस है, मॉड्यूल बनाना, मॉड्यूल डेवलप करना, डेवलपमेंट ऑफ मॉड्यूल, फिर एक्सपर्ट जो है उनका ये राय लेना, फिर उसको जो है री रीवैलिडेट कराना, फिर उसको जो है आपको उसका सीवीआर रेशियो निकालना। इतना प्रोसेस तो आपको सारे पेपर में दिखेगा।
मैम वन मोर थिंग, जैसे आपने बताया ना कि ऊपर मेंशन है कि फर्स्ट काइंड ऑफ रिसर्च है ये, आप इस तरीके की पहली रिसर्च है ये, तो ये एक्सपेरिमेंटल कम बेसिक रिसर्च में आएगा क्या?
हाँ। हाँ हाँ।
मतलब ऐसे कॉम्बो भी हो सकते हैं क्या?
हाँ, बोल बोल सकते हैं कि एंगर मैनेजमेंट पे अभी तक कोई हो सकता है कि एंगर मैनेजमेंट पे जैसे आ, कोई आसन प्राणायाम कोई सिंगल प्रैक्टिस पे किया गया हो, मॉड्यूल कभी नहीं बनाया बनाया गया हो। आप बोल सकते हैं कि इसका जो मतलब जो मॉड्यूल है ना, ठीक है, वो आप एक तरह से आप बेसिक बेसिक रिसर्च बोल बोल सकते हैं इसको।
ठीक है? और फिर कल को इसी इसी मॉड्यूल को आप यूज करेंगे तो आपके लिए अप्लाइड हो जाएगा। ठीक है? आ रहा है समझ में?
हाँ मैम हाँ।
Yes ma'am.
तो इसको हाँ, इसीलिए पेपर पढ़ना सीखिए। जब आप पेपर पढ़ेंगे ना, रिसर्च अपने आप क्लियर होता जाएगा आपको। पहले बार थोड़ा बोरिंग लगता है पढ़ने में, इसीलिए मैंने कहा कि एटलीस्ट पंद्रह मिनट भी पेपर पढ़ने का आदत डालिए, तो इससे क्या होगा ना चीजें, क्योंकि रिसर्च में बहुत सारी चीज है जानने के लिए, समझने के लिए, पढ़ने के लिए। तो अभी हमने ट्वेंटी फाइव परसेंट भी रिसर्च कंप्लीट नहीं किया है अपना, अभी इतना कुछ है इसमें जानने के लिए। तो आप जब पेपर पढ़ेंगे ना धीरे धीरे करके, जैसे कि आ, कल हमने कौन सा रिलायबिलिटी पढ़ा था, कल जो रिलायबिलिटी की क्लास हुई थी वो कौन आ?
इंटरनल
हाँ बोलिए।
इंटरनल इंटरनल था ना मैम इंटरनल reliability.
Internal consistency ma'am.
internal Consistency बोलते हैं। तो अभी मैं पांच पेपर आपको इंटरनल कंसिस्टेंसी पे भेजूंगी और पांच पेपर मैं आपको डेवलपमेंट वैलिडेशन पे, यानी कि दोनों रिलायबिलिटी के ऊपर ही है, दोनों पढ़ा पढ़ाती हूँ मैं आपको। ठीक है? पेपर पढ़िए, उसके बाद फिर उसका लिटरेचर रिव्यू कीजिए। जिनका एक्सेल सीट नहीं आता है या नहीं है लैपटॉप, अपने कॉपी में जो है कॉलम बनाइए और कॉपी में कीजिए अपना लिटरेचर रिव्यू। ठीक है?
मैम कीवर्ड्स में ये वर्ड भी डाल सकते हैं क्या कि कौन सी रिलायबिलिटी यूज की है?
नहीं, कीवर्ड्स में देखिए, कीवर्ड्स का वो दिया हुआ है, मैं जो आपको पढ़ाई हूँ ना उसमें उसमें दिया हुआ है कि कीवर्ड्स किस किस चीज के लिए बनता है। जो इंटरवेंशन, जैसे इंटरवेंशन इसमें YOGA मॉडल है, ठीक है, किस चीज के ऊपर हो रहा है, तो ये जो है कीवर्ड्स मैंने दिया हुआ है, आप देखिएगा जब स्लाइड शेयर करूंगी ना आपसे, तो स्लाइड में दिया हुआ है कि कीवर्ड्स में क्या क्या होने चाहिए। ठीक है? अब देखिए मैंने बोला था ना पांच पंच कोसा पे ये है डेवलप किया गया है, तो देखिए अन्नमय कोष के लिए आसन हो गया, प्राणमय कोष के लिए ब्रीदिंग एक्सरसाइज हो गया, मनोमय कोष के लिए मेडिटेशन हो गया, विज्ञानमय कोष के लिए लेक्चर काउंसलिंग सत्संग हो गया, आना, ये आनंदमय कोष के लिए कर्म YOGA हो गया। ठीक है, इस पांच कोष को देखते हुए जो है ये मॉड्यूल डिजाइन किया गया है। ठीक है, ये हो गया आपका सीवीआर समझ में आ गया कि सीवीआर जो है पहले से दिया होता है, उसको हम निकालते नहीं है। लॉसी फॉर्मूला के थ्रू जो है हम उसमें चेक करते हैं कि जो सीवीआर रेशियो मेरा आ रहा है उससे छोटा है या बड़ा है। ठीक है, अगर छोटा है, कम है तो हम नहीं लेते हैं, उसके बराबर या उससे ज्यादा है तभी उसको हम लेते हैं। क्लियर है सभी को?
तो मैम आसन मतलब जैसे हम आसन का सीवीआर रेशियो निकाल रहे हैं तो इसका मतलब क्या है, मतलब प्रैक्टिकली इसका मतलब क्या है कि सीवीआर रेशियो आसन का मतलब उसकी कितनी कितना वैलिड है वो?
नहीं, नहीं, जैसे जैसे मान देखिए मान लीजिए मैंने ये मॉड्यूल बनाया, ठीक है, ये मॉड्यूल बना, बारह प्रैक्टिस यहाँ पे है और फिर टोटल अठारह प्रैक्टिस है, ठीक है। मान लीजिए कि इसमें तीस प्रैक्टिस होगा, जब ये बना होगा तो इस रिसर्चर ने तीस प्रैक्टिसेस बनाए होंगे, मैं एक एग्जांपल दे रही हूँ, ठीक है। तो अब ये तीस प्रैक्टिसेस जो है रिलीवेंट है कि नहीं है एंगर मैनेजमेंट के लिए? हो सकता है ना कि कोई प्रैक्टिस ऐसा हो जिससे एंगर और बढ़ता हो, कोई प्राणायाम ऐसा हो जो जैसे कि हम कपाल भाती करते हैं तो कहते हैं कि जो जिसको एंगर होता है, डिप्रेशन होता है, उसको आ, या बीपी हाई होता है उसको आ, मतलब नहीं नहीं करना चाहिए, यानी तो लेस एफर्ट से करना चाहिए, एफर्ट ज्यादा नहीं होना चाहिए, कहते हैं ना ऐसा। मान लीजिए रिसर्चर ने डाल दिया कपाल कपाल भाती, तो तो फिर वो हमें हटाना होगा ना वहां से। अगर मैं एक एक्सपर्ट हूँ, मैं जानती हूँ इसको, ठीक है, और मेरे पास वैलिडेशन के लिए कोई पेपर आता है कि इसको वैलिडेट कर दो, तो मैं उसको वैलिडेट करके देखूंगी ना कि ये एंगर को बढ़ा तो नहीं देगा, इसको करने से ऐसा तो नहीं होगा कि एंगर अब और बढ़ जाएगा, हमको तो कम करना है ना, हम तो उसको कंट्रोल करने में काम कर रहे हैं, हम जो मॉड्यूल बना रहे हैं किस किस लिए बना रहे हैं, ताकि वो कम हो, ठीक है। तो इसीलिए हमें एक्सपर्ट,
तो मतलब मैम सीवीआर मतलब ये है कि ये कितना वैलिड मतलब ये हमारे लिए इसके वर्क करेगा या नहीं हमारी सिचुएशन के लिए मतलब ये है।
हाँ, तो रेशियो ना हर नंबर ऑफ एक्सपर्ट के ऊपर डिपेंड करता है। जैसे मान लीजिए यहाँ नंबर ऑफ एक्सपर्ट आठ है ना, तो नंबर ऑफ एक्सपर्ट आठ है तो आठ एक्सपर्ट के लिए जो सीवीआर रेशियो आएगा वो 0.75 आएगा, या जो चौदह एक्सपर्ट है अगर उसके लिए जो सीवीआर रेशियो आएगा उसके लिए 0.71 आएगा। ये लॉग टेबल की तरह होता है, इसको जितने जितने नंबर ऑफ एक्सपर्ट होते हैं उसके हिसाब से सीवीआर रेशियो अलग अलग होता है। मान लीजिए किसी ने बारह लोगों से कराया हो, किसी ने अठारह से कराया हो, किसी ने छब्बीस से, हो सकता है किसी ने चालीस से भी कराया हो, ठीक है। तो जितने लोगों जितने एक नंबर ऑफ एक्सपर्ट होते हैं उसके हिसाब से सीवीआर रेशियो भी डिफरेंट डिफरेंट होता है। ये नंबर ऑफ एक्सपर्ट पे डिपेंड करता है कि आपने कितने,
मैम ठीक है नंबर ऑफ एक्सपर्ट्स तो हमारे ज्यादा है लाइक फोर्टीन एक्सपर्ट्स हैं बट ये कि वो एक्सपर्ट्स हमारी जो प्रैक्टिसेस है या फिर हमारा जो वो है उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं तो फिर वो किसके अंदर आएगा तो उसका सीवीआर रेशियो कम होगा मतलब जो हमने प्रैक्टिसेस दिए हैं उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं अगर।
हाँ बिल्कुल। नहीं, हाँ वो तो वो फिर हट हट जाएगा, इसका मतलब वो इस एंगर मैनेजमेंट के लिए रिलीवेंट नहीं है, तो उसको हम हटा देंगे उस, उस उतने प्रैक्टिसेस को,
ओके
ठीक है।
ओके हम्म ओके।
तो ये चीज है ये, ठीक है।
लाइक मैम मेरे को एक क्वेश्चन पूछना है कि जैसे उनमें से हम लोग के फोर्टीन है उसमें से कुछ फाइव फोर रिसर्चर्स जो है वो उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं और एक्सेप्ट ऑल जो है वो सब एक्सेप्ट कर रहे हैं तो फिर उसमें हम क्या लेंगे उन्हें अ, जितने कर रहे हैं एक्सेप्ट उनको सिर्फ काउंट करेंगे।
हाँ हाँ।
नहीं नहीं, जैसे मान लीजिए कि आपको जैसे ये होता है, जैसे मैं सर्वे फॉर्म भेजी हूँ ना, उसी तरह का हम एक गूगल फॉर्म बनाते हैं और ये सब प्रैक्टिसेस डाल देते हैं, ठीक है? और उसमें जो है इसेंशियल, not essential इस तरह करके हम लिखते हैं, ठीक है? या एक्सट्रीमली एसेंशियल।
हम्म।
तो जैसे मान लीजिए कि आठ लोगों को मैंने भेजा, ठीक है, आठ लोगों को मैंने भेजा, तो आठ लोगों के हिसाब से मतलब जो मेरा रेशियो आ रहा है ये आ रहा है zero point seven seven five. अगर मान लीजिए अगर उसमें नौ हो जाते तो उसका रेशियो अलग होता। ये नंबर ऑफ जो आपका सीवीआर रेशियो है ना, ये नंबर ऑफ एक्सपर्ट के ऊपर डिपेंड करता है,
ओके मैम, ओके।
ठीक है? आया समझ में? फिर से बता दूं आपको,
नहीं मैम, आ गया है।
आ गया ना? कोई ऐसा जिसको नहीं समझ में आया हो, क्योंकि देखिए अभी पांच पेपर मैं भेजूंगी, पांचों आपको इस तरह से ही मिलेंगे। अगर नहीं समझ में आएगा तो मुझे आप अभी मुझे कंफर्म कर, कर दीजिए, फिर वो फिर इतनी नहीं तो एक हफ्ते की छुट्टी बर्बाद हो जाएगी आपकी, ठीक है? आ गया सबको समझ में? इंटर रेटर रिलायबिलिटी, यही इंटर रेटर रिलायबिलिटी है। जब भी आप मॉड्यूल बनाएंगे आपको इंटर रेटर रिलायबिलिटी, उसकी कंसिस्टेंसी आपको इसी तरह चेक करना है। कभी भी फ्यूचर में आपको मॉड्यूल बनाना हो, कभी भी आपको ये करना है, तो कितने प्रोसेस हो गए आपके? सबसे पहला क्या हो गया? मॉड्यूल मॉड्यूल डेवलपमेंट, ठीक है? मॉड्यूल डेवलपमेंट के बाद क्या हो गया? एक्सपर्ट वैलिडेशन, ठीक है? एक्सपर्ट वैलिडेशन के बाद क्या हो गया? सीवीआर रेशियो। फिर सीवीआर रेशियो के बाद जो है हमें आ, ये टेस्ट वगैरह हाँ लगाने होते हैं।
रीवैलिडेशन।
तो ये आपको जब मैं स्टैट्स पढ़ाऊंगी तब मैं बताऊंगी कि ये टेस्ट करते कैसे हैं, ठीक है? ये टी टेस्ट कैसे करते हैं या इस पे क्यों कर रहे हैं टी टेस्ट, ठीक है? तो ये रहने रहने दीजिएगा, अगर नहीं समझ में आएगा तो इसको छोड़ छोड़ दीजिएगा जो स्टैट्स वाला पार्ट है। लेकिन ये जितना ये दिया हुआ है इसको आपको करना है, ये पढ़ के आना है और आपको लिटरेचर रिव्यू भी करना है, तो ये बिल्कुल क्लियर हो जाएगा आपको। देखिए सारा डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है ना कि ओपनिंग प्रेयर क्या था, उसमें क्यों था, जस्टिफिकेशन के साथ दिया हुआ है। आसना में सूर्य नमस्कार क्यों क्यों लिया गया है, उसके बाद फिर जो है ये भ्रामरी से क्या, ये सब कुछ दिया होगा। ये देखिए सबका जस्टिफिकेशन देना होता है, ठीक है? ये पेपर
और मैम ये जो एक्सपर्टीज बोले आपने कि ट्वेंटी सिक्स एक्सपर्ट्स है, तो उसमें से मतलब अ, जैसे प्रोफेसर चार है या योगा प्रैक्टिशनर ज्यादा थे, तो ये अ, मतलब पहले से ही तय रहता है या हम कोई भी अ, मतलब कितने भी ले सकते हैं ऐसे?
हम्म हम्म हम्म।
मतलब प्रोफेसर जैसे अभी एंगर पे था तो साइकोलॉजिस्ट इम्पोर्टेंट.
नहीं नहीं, वो आप ले सकते हैं, वो आपके ऊपर है, आपकी अवेलेबिलिटी क्या है वो आपके ऊपर है।
Okay okay
वो मतलब ऐसा नहीं है, आ, वो मैं आपको लॉग टेबल भेजूंगी सीवीआर का, ठीक है? देखिए देखिएगा उसमें, लेकिन पढ़ के आइए, नहीं पढ़ के आएगी तो क्लास फिर समझ में नहीं आएगी,
okay जी जी।
ठीक है? तो ये आपका ये सारा कुछ दिया हुआ है। कंक्लूजन में अधिकतर हम रिलेशनशिप निकालते हैं कि हमारे, लेकिन ये छोटी स्टडी है, ठीक है? तो कंक्लूजन हम जब भी लिखते हैं तो दो वेरिएबल का रिलेशनशिप निकालते हैं कि वो डायरेक्टली पॉजिटिव को, को, कोरिलेटेड है या काउजल भी उसमें रिलेशन है, ठीक है? वो मैं आपको पता ही थी ना कि अगर डिस्क्रिप्टिव रिसर्च होता है क्या होता है, कोरिलेशनल रिलेशन, मतलब जब भी दो वेरिएबल के बीच में अगर कोई रिलेशन होगा तो कैसा होगा, कल बताई थी ना मैं आपको। तो कंक्लूजन हमेशा जो है जब हम बड़ी स्टडी करते हैं, जब बहुत, क्योंकि ये छोटी स्टडी है, पायलट स्टडी का मतलब होता है छोटा स्टडी, इसके बाद एक मेन स्टडी भी हुआ होगा, ठीक है? यही टॉपिक पे एक जो है मेन मेन स्टडी का भी पेपर ढूंढेंगे तो वो भी हुआ होगा, ठीक है ना? तो ये सारी चीजें जो है आपको करके लाना है। कोई कोई डाउट है तो अभी पूछ पूछ लीजिए, फिर नहीं कर पाएंगे तो फिर मतलब आपको करके लाना है, इसलिए मैं आज आपसे डिस्कस कर ली ये पेपर। नहीं समझ में आए बार बार पढ़िए उस चीज को, एक बार दो बार तीन बार देखिएगा आपको समझ में आए। जब समझ में आने लगेगा तो पेपर पढ़ने में इंटरेस्ट आएगा आपका, ठीक है? तो मैं इस तरह पांच पेपर भेज भेज दूंगी, अपना लिटरेचर रिव्यू करके आइएगा। सबको मिल गया ना? कल कुछ लोग बोल रहे थे कि मुझे नहीं मिला है, कि मुझे लिटरेचर रिव्यू में क्या क्या करना है, ग्रुप में मिला सबको?
यस मैम मिला।
कोई, कोई ऐसा है जिसको लिटरेचर रिव्यू का मिला नहीं हो? सबको मिल गया है?
मैम एक उसमें एक लोकेशन करके ऑप्शन था, इसका मतलब वो कहाँ हुआ है ये चीज लिखना है ना उसमें?
हाँ हाँ, ये कहाँ हुआ है ये चीज लिखना है आपको, ठीक है? ऐसे मैं सब इंडियन पेपर ही भेजूंगी आपको, लेकिन फिर भी जो है आप एक बार देख देख लीजिएगा, ठीक है?
मैडम और जो अभी हमने देखा पेपर उसके लिए कंक्लूजन में काउजल आएगा <laughs> आएगा क्या? मैं जनरली पूछ रही हूँ, मैंने पढ़ा नहीं है अभी पेपर।
देखिए काउजल क्या होता है, दोनों वेरिएबल के बीच में कैसा रिलेशन होता है, काउज और इफेक्ट का होता है, ठीक है?
<laughs>
तो ये छोटी स्टडी है, जब हम मेन स्टडी, जब हम आरसीटी स्टडी पढ़ेंगे ना, जब सौ, दो सौ, तीन सौ सैंपल साइज मिलेंगे, ठीक है, तब उसमें एक अच्छा रिलेशनशिप, क्योंकि जो छोटा, जो छोटा सैंपल साइज होता है इसमें मुझे नहीं लगता है कि उन्होंने वेरिएबल दिया होगा, क्योंकि जो छोटी स्टडी होती है ना जनरली उसमें हम जो है नहीं डिस्कस करते हैं इन सारी चीजों को।
हाँ।
देखिए
मैम और फाइंडिंग जो है एक ऑप्शन उसमें दिया हुआ है, उसमें क्या करना होगा?
देखिए ये मैं एक बार कंक्लूजन का आपको बता देती हूँ। देखिए कंक्लूजन में क्या लिखा है, होलिस्टिक एंड इंटीग्रेटिव अप्रोच, वही जो हम लोग पंचकोसा पे जब बनाते हैं ना, पांच कोस पे कोई जब मॉड्यूल बनाते हैं तो इंटीग्रेटिव अप्रोच बोलते हैं उसको। तो holistic and integrative approach employed by considering Panchkosh concept and IT principle developing yoga module provided validations, ये सारा पायलट स्टडी का ही लिखा हुआ है। YOGA हम्म, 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 नहीं, इसमें जो है वेरिएबल्स के बारे में इन्होंने बस इतना ही लिखा है कि yoga program for anger management is feasible in school environment and techniques are very well accepted by student. ठीक है, तो ये देखिए यहाँ पे YOGA प्रोग्राम मीन्स वो YOGA मॉड्यूल आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, ठीक है, और एंगर क्या है आपका डिपेंडेंट वेरिएबल है। तो जब हम पायलट स्टडी करते हैं तो बस इतना ही मतलब फिजिबिलिटी का मतलब आपको समझ में आता है ना, मैं उस दिन बता रही थी आपको फिजिबिलिटी का क्या मतलब होता है। YOGA में ये चीज करना बहुत जरूरी जरूरी होता है, क्योंकि हम फिजिकली उसको कोई दवाई तो खिला नहीं रहे हैं, उसको हम फिजिकल एक्सरसाइज मतलब फिजिकली उसको जो है हम दे रहे हैं ना। तो जब भी तो फिजिबिलिटी मतलब होता है कि जो सैंपल है हमारा, जो ये स्टूडेंट है, ये इसको कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है, कोई इसको दिक्कत तो नहीं आ रही है, ये चेक करते हैं हम पायलट स्टडी में। ठीक है, तो ये आपका वेरिएबल के बारे में ही दिया है कि yoga program for anger management is feasible in school environment and the technique very well accepted by student. ठीक है,
जी।
मैम ये फाइंडिंग का भी बता दीजिएगा प्लीज।
देखिए फाइंडिंग में भी देखिए जो भी आपका फाइंडिंग है, रिजल्ट है, कंक्लूजन है, ये बहुत मिलता जुलता है। ठीक है, जैसे कि मैं बोली कंक्लूजन में आपको वेरिएबल का रिलेशनशिप निकालना है, लेकिन ये छोटी स्टडी है, आपको इसमें रिलेशनशिप नहीं मिलेगा। जब हम आरसीटी स्टडी करेंगे तब करेंगे। फाइंडिंग का मतलब होता है कि इसका खोज क्या किया आपने, मतलब जो ये मैं, मैंने मॉड्यूल बनाया, ठीक है, जो मॉड्यूल बना तो उसका क्या हुआ, या नहीं तो जो है जो जो मॉड्यूल मैं बनाई हुई वो बहुत अच्छा हुआ होगा। फाइंडिंग अधिकतर जो है आपका डिपेंड करता है आपके स्टैटिस्टिकल मतलब एनालिसिस के ऊपर, लेकिन क्योंकि ये छोटी स्टडी है तो ये सब हम मतलब यहाँ पे उत, उतने क्लियर नहीं दिया हुआ है। जब मैं आपको आरसीटी स्टडी का पेपर भेजूंगी, बड़े का भे, भेजूंगी, तो उसमें ज्यादा क्लियर होगा आपको ये सारे वर्ड्स। ठीक है, तो अभी बहुत ज्यादा इसमें इन मत कीजिए, क्योंकि जो भी पेपर जाएंगे उसमें आपको सब कुछ क्लियर क्लियर लिखा हुआ मिलेगा। ठीक है,
मैम ये पायलट स्टडी पायलट स्टडी की पर्पस क्या है?
कंक्लूजन में आपको सब, हाँ।
आई मीन जब मेजर स्टडी भी होती ही।
पायलट, देखिए पायलट स्टडी हम ये इसलिए करते हैं कि मान लीजिए मुझे एक बहुत, अब हम मैं रिसर्च कर रही हूँ, ठीक है, तो रिसर्च करने में क्या होता है कि अगर हम बहुत बड़े सैंपल साइज पे पहली बार कुछ कर रहे हैं, जैसे ये पहली बार ये मॉड्यूल बना है ना, तो जब भी कोई चीज का पहला मॉड्यूल बनता है, ठीक है, तो उसमें पायलट स्टडी इसलिए करना पड़ता है क्योंकि मेन स्टडी का सैंपल साइज बहुत बड़ा होता है, सौ, दो सौ, तीन सौ, इस तरह से सैंपल साइज होता है। तो उतने बड़े सैंपल साइज को कोई नुकसान ना हो मेरे इस मतलब मेरे रिसर्च से, तो इसीलिए हम छोटे पे करते हैं कि अगर छोटे सैंपल साइज पे कुछ नहीं हो रहा है, बिल्कुल परफेक्टली ओके है, तो जो बड़ा सैंपल साइज है उस पे भी कुछ नहीं होगा। उसको चेक करने के लिए पहले छोटे वाले इसमें देते हैं, मतलब पहले छोटा सैंपल साइज लेते हैं, उसके बाद फिर हम बड़े बड़े सैंपल साइज में जाते हैं।
मैम।
ठीक है, ठीक है, तो इसीलिए जो है हम, और ये देखिए मान लीजिए ये YOGA मॉड्यूल आप अपने रिसर्च में यूज कर रहे हैं, आप डेवलप नहीं कर रहे हैं, आपने इनका YOGA मॉड्यूल यहाँ से उठाया, आपने पेपर किया कि और इस मॉड्यूल को नहीं है, आप सीधा इनका मॉड्यूल लीजिए, अपने स्टडी में शामिल शामिल कर लीजिए। आपको ये सब करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि पहले पहली बार हो रहा है ये YOGA मॉड्यूल, पहली बार इस चीज के लिए बना है, इसीलिए इसमें पायलट स्टडी हो रहा है। ठीक है, मान लीजिए कि अगर आपको कर, कल, कल को एंगर पे आपको करना है, ठीक है, तो आपको आप जब इनका मॉड्यूल ले लीजिएगा कि नहीं ये मॉड्यूल मैं ले रही हूँ, ये ओपन एक्सेस मॉड्यूल है और मैं यहाँ से उठा रही हूँ इनका मॉड्यूल, फिर इसी मॉड्यूल को मैं सेम ऐसे ही करूंगी, और फिर आपको पायलट स्टडी करने की जरूरत नहीं। ये पहली बार हो रहा है इसीलिए इसमें पायलट स्टडी है। ठीक है,
Okay ma'am.
तो इस तरह से जो है हम रिसर्च करते हैं। पेपर मैं भेज भेज दूंगी, करके आइएगा। मैं बार बार इसलिए बोल रही हूँ, नहीं करके आएंगे तो मैं नहीं समझा पाऊंगी आगे का ये, क्योंकि अभी बहुत पढ़ना है रिसर्च में हम लोगों को, छोटे छोटे करके पढ़ रहे हैं हम लोग ताकि चीजें आपको समझ में आए, याद रहे। ठीक है, तो ये दो रिलायबिलिटी और इसमें वैलिडिटी भी जरूर होगा। रिलायबिलिटी है तो वैलिडिटी भी देखिए, अब इसमें कौन सा है, कंटेंट वैलिडिटी रेशियो, ये तो ये है सीवीआर है, ये नहीं, कंटेंट वैलिडिटी रेशियो हो गया। देखिए इसमें वैलिडेशन का भी जरूर दिखा होगा कहीं ना कहीं, ये पढ़िएगा पेपर, इसमें सब कुछ दिया होगा, जितना भी अभी आप पढ़ चुके हैं ना, सैंपल साइज, सैंपल क्या होता है, सैंपलिंग कौन सा, ये सब कुछ मिलेगा आपको इसमें। ठीक है ना, तो ये आप लोग पढ़ के आइएगा, लिटरेचर रिव्यू करके आइएगा, जितने भी पेपर भेजूंगी एटलीस्ट दो तीन भी तो करके जरूर आइएगा, नहीं तो फिर मैं समझा नहीं पाऊंगी आगे। ठीक है, सभी को क्लियर है?
जी मैम।
Yes ma'am.
ठीक, चलिए अब जो है हम अपना क्लास शुरू करते हैं, जो हमारा रेगुलर क्लास है। आ, कल स्लाइड्स पे कुछ कुछ छूट गया था ना, उसको मैं कंप्लीट कर देती हूँ आज। चलिए एक बार शुरू से मैं दिखा देती हूँ आपको। ये सब तो सब हमने डिस्कस कर ही लिया था कल।
अच्छा, ये आर्टिकल्स थे, ठीक है ना। अच्छा, मुझे ये ये बताइए आपको कि अगर मैं आपको बोलूं कि आपको एक बुक लिखना है, ठीक है, तो आप लोग आप लोग सब राइटर नहीं है, ठीक है? हेलो,
Sure ma'am.
हाँ, तो ये ये रिव्यू आर्टिकल्स क्या होता है कि ये आप लोग भी लिख करके पब्लिश करवा करवा सकते हैं, ठीक है। मान लीजिए कि मुझे बच्चों पे आर्टिकल्स लिखना है, मैं लेकिन कुछ नहीं जानती हूँ, मुझे नहीं आता है कि वो कैसे लिखते हैं, मेरा मेरा फर्स्ट टाइम है, ठीक है, तो मैं क्या करूंगी, मुझे क्या करना चाहिए आपके अकॉर्डिंग? मुझे लिखने का तो मन है लेकिन मुझे नहीं पता है कि कैसे लिखते हैं, क्या लिखते हैं, मैं एक्सपर्ट नहीं हूँ इसमें।
हम पहले से जो लिखे हैं उनको पढ़ के समझ के भी कर।
बिल्कुल, तो जो पहले से, हाँ, तो मैं क्या करूंगी कि जो पहले से लिखे हैं, मान लीजिए मुझे नेचर के ऊपर लिखना है और मुझे पता ही नहीं है कि नेचर के ऊपर लिखते, मेरे मन में आइडिया बहुत सारे हैं, ठीक है, लेकिन मुझे नहीं पता है कि इसको मैं लिखूं कैसे, इस पे बुक कैसे लिखूं, ठीक है, तो मैं क्या करूंगी, बहुत सारे बुक लूंगी जो नेचर पे बेस्ड हो, ठीक है, जो नेचर पे बेस्ड हो, जिसमें नेचर की कहा, कहानियां हो, फिर मैं वो बहुत सारे बुक पढ़ के फिर अपना एक कंक्लूजन निकाल के फिर मैं एक, एक बुक लिखना शुरू करूंगी, ठीक है। तो इसी तरह सिस्टमैटिक रिव्यू क्या होता है कि एक रिसर्चर जो है बहुत सारे एक ही टॉपिक पे, जैसे अभी हमने एंगर मैनेजमेंट पढ़ा ना, तो मान लीजिए मुझे एंगर मैनेजमेंट पे जो है एक सिस्टमैटिक रिव्यू करना है, तो मैं क्या करूंगी, जितने भी पेपर है एंगर मैनेजमेंट पे उन सबको जो है मैं पहले फिल्टर करूंगी, एक कीवर्ड बनाऊंगी, फिर जो है वो कीवर्ड के थ्रू जो है मैं सारा एंगर मैनेजमेंट का जितना भी पेपर है रिसर्च पेपर उसको सारा फिल्टर करूंगी गूगल स्कॉलर से, पबमेड से, जितने भी जो है हमारे सर्च वेबसाइट है जिसपे हम अपना पेपर सर्च करते हैं उससे सर्च करूंगी, उसको एक जगह जो है उसको लिटरेचर रिव्यू की तरह एक जगह जो है बनाऊंगी। उसके बाद फिर जो है उसका फिल्टरेशन, मतलब जो है जो मेरे काम का है नहीं है, इस तरह करके मैं सारा फिल्टर करूंगी। फिर उन सबसे निचोड़ निकालूंगी कि देखो इस बुक में ये लिखा था, मोस्टली में ये लिखा है कि YOGA वर्क करता है, मोस्टली में ये लिखा है कि हमें भ्रामरी प्राणायाम करना चाहिए, तो इस तरह करके मैं कंक्लूजन निकालते जाऊंगी, ठीक है, रेफरेंस दे दे करके। जब हम बहुत सारा पेपर पढ़ के एक पेपर निकाल, मतलब ये एक पेपर मैं निकालती हूँ तो उसको सिस्टमैटिक रिव्यू बोलते हैं रिसर्च में, ठीक है। नरेटिव रिव्यू क्या होता है कि नरेटिव रिव्यू मान लीजिए कि मैं सुधा मूर्ति हूँ, मुझे बच्चों के ऊपर लिखना है, तो क्या मुझे पेपर पढ़ने की जरूरत है? मैं तो खुद ही इसमें एक्सपर्ट हूँ, तो मैं क्या करूंगी, मैं अपने से बुक उठाऊंगी और मैं जो है बच्चों पे लिखना शुरू शुरू कर, कर दूंगी। तो ये जब एक ही रिव्यूअर, मतलब जब एक ही रिसर्चर अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से लिखता है तो उसको नरेटिव रिव्यू बोलते हैं। सिस्टमैटिक रिव्यू समझ में आ गया, जब बहुत सारे पेपर को लेकर के हम कोई कंक्लूजन और डिसीजन निकालते हैं तो सिस्टमैटिक रिव्यू हो गया। मेटा एनालिसिस हो गया कि ये जितने भी आ, मतलब आ, जितने भी पेपर है, मान लीजिए जितने भी आरसीटी स्टडी, जितने भी एक्सपेरिमेंटल रिसर्च हुए हैं, मैं क्या की कि सबका जो है एनालिसिस देखी, स्टैटिस्टिकल एनालिसिस देखी कि किसका किसका स्टैटिस्टिकल एनालिसिस मतलब कैसा है। ऐसा तो नहीं है कि मान लीजिए YOGA एंगर पे काम कर रहा है लेकिन उसका स्टैटिस्टिकली एनालिसिस जो है सबका डिफरेंट डिफरेंट है, ठीक है। तो जब हम स्टैटिस्टिकल एनालिसिस के ऊपर देखते हैं, किसी पेपर को कंपेयर करते हैं, तो उसको मेटा एनालिसिस बोलते हैं। नरेटिव रिव्यू क्या हो गया, does not follow strict systematic method to identify article to review, usually written by expert in the field और सीनियर रिसर्चर। मैंने जैसे सुधा मूर्ति का एग्जाम्पल दिया, उनकी बहुत सारी बुक आती है मार्केट में बच्चों के लिए, बच्चे पढ़ते हैं, तो उनको क्या कोई पेपर पढ़ पढ़ के लिखने की जरूरत है? वो तो खुद एक्सपर्ट है, तो उनके मन में जो होगा या जो उनके आ, उनको जो समझ में आता होगा उसको वही वही आर्टिकल वो खुद से लिखेंगी, उनको पेपर की तो जरूरत नहीं पड़ेगी कि हाँ मैं बहुत मैं पहली बार लिख रही हूँ तो बहुत सारा पेपर पढ़ूं उसके बाद फिर मैं काम करूँ। तो इसमें क्या होता है, यूजुअली रिटर्न बाय एक्सपर्ट, जो उस फील्ड में एक्सपर्ट है। जैसे मान लीजिए कि कोई जो जिस रिसर्चर ने एंगर मैनेजमेंट पे काम किया उस फील्ड में वो एक्सपर्ट हो गई, वो कल अपना रिव्यू आर्टिकल भी लिख लिख सकती हैं कि मैंने जब रिसर्च किया था तो ऐसा हुआ था, मैं ऐसा फील की थी, ये होना चाहिए, ये नहीं होना चाहिए। अब वो क्या हो गई, वो एक्सपर्ट हो गई। जब आपका दो तीन चार पेपर एक ही टॉपिक में जिसमें आपने रिसर्च किया है पब्लिश हो जाता है, तो आप उस फील्ड में एक्सपर्ट हो जाते हैं, उस टॉपिक में एक्सपर्ट हो जाते हैं, तो आप अपना कितना भी रिव्यू आर्टिकल पब्लिश बात करवा सकते हैं, ठीक है, उसको नरेटिव रिव्यू बोलते हैं। सिस्टमैटिक रिव्यू हो गया जब हम बहुत सारे पेपर को पढ़ करके उसके बाद जो है एक कंक्लूजन निकालते हैं तो उसको सिस्टमैटिक रिव्यू बोलते हैं। Follow pre-defined procedure to search with specific inclusion and exclusion criteria. Content of the article are critically appraised. ठीक है, मेटा एनालिसिस हो गया है जो all quality of systematic review.
Ma'am इस लाइन का क्या मतलब है, content of the articles are critically appraised?
Critically appraise, जैसे मान लीजिए कि मैं दस आर्टिकल निकाली, ठीक है, दस रिसर्च पेपर, यहाँ आर्टिकल आपका रिसर्च पेपर ही हो गया, जैसे कि दस रिसर्च पेपर निकाली, उसके बाद फिर मुझे उसमें क्रिटिक्स तो देना होगा ना अपना। जैसे मैं दस मान लीजिए कि आपने भी लिखा उन्होंने भी लिखा, तो मैं क्या करूंगी, उसमें क्रिटिक्स दूंगी ना, नहीं आपने बहुत अच्छा लिखा, इनका रिसर्च पेपर में ऐसा लिखा हुआ था, मतलब सिमिलरिटी लाना है मुझे। अगर मैं पचास पेपर लेती हूँ तो उसमें सिमिलर क्या है और डिसिमिलर क्या है वो मुझे देखना है उसमें, तो मुझे अपना क्रिटिक्स देना होगा ना उसमें। मैं पेपर पढ़ के क्रिटिक्स दूंगी ना कि इस पेपर में जो है एंगर के बारे में ये चीज लिखा हुआ है, इस पेपर में लिखा हुआ है कि YOGA काम करता है, इस पेपर में लिखा है YOGA नहीं काम करता है। इस तरह के सब पेपर के सारे रिसर्चर के तो ओपिनियन अलग अलग होते हैं, एक जैसे तो होते नहीं है। जब आप पेपर पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि जो फॉरेन कंट्री से स्पेशली जो पेपर्स आते हैं ना, उसमें बहुत बारी क्या होता है कि YOGA को बोला जाता है कि ये काम नहीं कर रहा है, ठीक है, लेकिन एट the same time आपको ऐसे पेपर भी मिलेंगे जो जिसमें आपको पता चलेगा कि नहीं YOGA काम कर रहा है। तो कॉन्फ्लिक्ट होता है इस, इन मतलब इन सारी चीजों में। जब आप पेपर पढ़ना शुरू करेंगे तो ये आपको, तो मैं मैं अगर सिस्टमैटिक रिव्यू दे कर रही हूँ, ठीक है, तो मैं क्रिटिक्स करूंगी ना। जैसे मान लीजिए मैं आपका रिसर्च का टेस्ट लेती हूँ, सब्जेक्टिव टेस्ट लेती हूँ, पांच क्वेश्चन देती हूँ, बोलती हूँ पांचों क्वेश्चन मुझे लिख के आप सब लोग भेजिए, ठीक है, तो मैं अपना क्रिटिक्स दूंगी ना, इन्होंने बहुत अच्छा लिखा, इन्होंने उनको थोड़ा ऐसे लिखना चाहिए था, इन्होंने जो लिखा है इसमें अगर इसको भी जोड़ते तो और भी अच्छा होता, मैं अपना क्रिटिक्स दूंगी ना उसमें। तो उसी तरह हर पेपर में जो रिसर्चर है अगर सिस्टमैटिक रिव्यू करेगा तो वो अपना क्रिटिक्स देगा। मैं सिस्टमैटिक रिव्यू का पेपर भेजूंगी आपको, तो आप देखिएगा कि उसमें कैसे किया गया, ये पढ़ के ही समझ में आएगा आपको। हर बार फिल्ट्रेशन होता है, हर चीजों का फिल्ट्रेशन होते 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 आप देखिएगा जो पचास पेपर अगर ये उठाते हैं तो तेरह पेपर ही बचता है इनके पास आ, कुछ एनालिसिस करने के लिए, या बीस पेपर ही बचता है। रिफाइनमेंट होता है ना, जैसे कि उसको और कम और कम और कम, मतलब एक क्राइटेरिया के ऊपर जो है वो काम होता है, एक सर्टेन क्राइटेरिया लेते हैं, कैरेक्टरिस्टिक लेते हैं, उसके काम होता है, तो उसको हम सिस्टमैटिक रिव्यू बोलते हैं, ठीक है,
Okay ma'am.
ठीक है। अब जैसे मान लीजिए कोई आप आप ही ने मान लीजिए डायबिटीज पे किया, ठीक है, आपके चार पांच पेपर जो है पब्लिश हो गए, तो आपको, आप एक्सपर्ट हो गए ना उस फील्ड में। आपने तीन साल चार साल जो रिसर्च में लगाया, उसके बाद आप क्या हो गए, आप उस फील्ड में एक्सपर्ट हो गए, आपको उस चीज की बात, आपको उस फील्ड की बातें समझ में आने लगी। तो हम जैसे मान लीजिए कोई अगर हार्ट का डॉक्टर है या कोई डायबिटीज का डॉक्टर है, हम क्यों जाते हैं उसको डॉक्टरेट टाइटल तो तभी मिला है ना जब वो उस फील्ड में एक्सपर्ट हुए हैं, तभी तो हम उनकी बात मानते हैं ना, तभी तो वो दवाई लिखते हैं तो हम उसको एक्सेप्ट करते हैं, ठीक है। तो नरेटिव रिव्यू, अब वो डॉक्टर कुछ भी लिखेंगे कि नहीं डायबिटीज जो है स्ट्रेस नहीं लेना चाहिए, स्ट्रेस के कारण शुगर बढ़ता है, शुगर खाने से शुगर नहीं बढ़ता है, तो हम मानेंगे ना इस चीज को, क्योंकि वो अपने एक्सपीरियंस से बोल रहे हैं, ठीक है।
Yes ma'am.
Systematic review, narrative review समझ में आ गया आपको? नरेटिव रिव्यू जो है आप तभी कर सकते हैं जब आपकी उस फील्ड में स्पेशलाइज्ड हो जाए, एक्सपर्ट हो जाए। सिस्टमैटिक रिव्यू हो गया कि मैं अभी रिसर्चर हूँ, मेरा कोई भी पेपर पब्लिश नहीं हुआ है, तो मेरा जो रिसर्च टॉपिक है पहले मैं उस पर एक सोच रही हूँ सिस्टमेटिक रिव्यू कर लूँ, और उसके बाद फिर सारा मतलब सिस्टमेटिक रिव्यू करके उसके बाद फिर जो है मैं आगे कोई पेपर पब्लिश कराऊं।
ठीक है, अपना एक्सपेरिमेंटल पेपर पब्लिश कराओ या कुछ सिस्टमेटिक रिव्यू इसलिए करते हैं। मेटा एनालिसिस आप तभी कर सकते हैं जब आपका स्टेट्स बहुत अच्छा हो, जब आपको स्टैटिस्टिकली मतलब जो आपका स्टैट्स है ना, जो हम मैथमेटिकल फार्मूला वगैरह यूज करते हैं या जो हम टेस्ट वगैरह यूज करते हैं वो बहुत अच्छा होगा, तभी आप ये मेटा एनालिसिस कर, कर सकते हैं। ये बड़ा टफ होता है ये करना, ठीक है। तो इसमें भी बहुत सारे पेपर को हम खोजते हैं, उसका मेटा एनालिसिस करते हैं, मतलब उसको स्टैटिस्टिकली देखते हैं कि उसका रिजल्ट ऑफ द स्टडी क्या है। इसमें सिस्टमैटिक रिव्यू तो होता ही है, प्लस इसमें जो स्टैटिस्टिकल एनालिसिस पे भी हमें फोकस करना होता है, ठीक है। तो इतना रिव्यू क्लियर है आप सभी को?
जी मैम।
ये रिव्यू समझ में आ गया? मैं ऐसा करूंगी एक एक पेपर में भेज भेज दूंगी आपको, नरेटिव रिव्यू का भी, सिस्टमैटिक रिव्यू का भी और मेटा एनालिसिस का भी। पेपर पर ये चीजें बहुत क्लियर होती होती जाएगी आपको, ठीक है। तो यही आपका टाइप्स ऑफ रिव्यू था, नरेटिव रिव्यू, सिस्टमैटिक रिव्यू और मेटा मेटा एनालिसिस। ये तीन आपका जो है टाइप्स ऑफ रिव्यू। जब भी आप रिव्यू पेपर, इसमें देखिए कोई एक्सपेरिमेंट नहीं हो रहा है, ठीक है। ये पूरा कहानी है जो आपका रिव्यू पेपर है। आप सर्च कीजिएगा, जब आप गूगल स्कॉलर पे आपको सर्च करना आया है ना, आप रिव्यू पेपर उसमें सर्च सर्च कीजिएगा, YOGA रिव्यू पेपर, फिर YOGA डालिएगा, देखिएगा ये सब में कोई भी एक्सपेरिमेंट नहीं हो रहा है, सिर्फ पेपर का काम हो रहा है, बस बस लिखने का काम हो रहा है। इस पे हम कहीं पे भी कुछ भी एक्सपेरिमेंट नहीं कर रहे हैं, इसीलिए इसको रिव्यू पेपर बोला जाता है, ठीक है। रिव्यू पेपर आपके तीन तरह के, नरेटिव रिव्यू, सिस्टमैटिक रिव्यू और मेटा एनालिसिस। क्लियर है सभी को?
तो मेटा एनालिसिस में तो मैडम स्टैटिस्टिकली कुछ प्रूव कर रहे हैं ना ये।
हम्म, हाँ हाँ, ये मेटा एनालिसिस बहुत अच्छा माना जाता है, लेकिन क्या होता है कि आ, अब जैसे कि मेरा मैथमेटिक्स बहुत अच्छा नहीं है या मेरा स्टैट्स बहुत अच्छा नहीं है, तो मैं मेटा एनालिसिस करने के पहले सौ बार मुझे सोचना पड़ेगा कि मैं मेटा एनालिसिस करूं कि नहीं करूं। तो आपको सिस्टमेटिक रिव्यू के बहुत सारे पेपर मिलेंगे, नरेटिव रिव्यू के भी हजारों पेपर मिलेंगे, मेटा एनालिसिस के बहुत कम पेपर मिलेंगे। आप कभी सर्च करके देखिएगा गूगल स्कॉलर पे, आप, आप सभी को आ गया है सर्च करना, आप सर्च करके देखिएगा ये पेपर, तो आपको बहुत कम मिलेंगे इसके पेपर, क्योंकि इसमें पूरा स्टैटिस्टिकल एनालिसिस का ही काम होता है। आपको स्टैट समझ में आएगा तभी आप ये पेपर को समझ पाएंगे, ठीक है। तो ये थोड़ा टफ होता है जो मेटा मेटा एनालिसिस होता है ये, इसलिए बहुत कम पेपर, मतलब जो बहुत महारत हासिल होता है जिनको स्टैट्स में, वही वही लोग करते हैं, वही रिसर्चर ये काम करते हैं, ठीक है। तो ये इतने तरह का रिव्यू आर्टिकल है। किसी को कुछ पूछना है तो बताइए, मैं पेपर भेज भेज दूंगी, एक नरेटिव रिव्यू का भी भेज दूंगी, एक सिस्टमेटिक रिव्यू भी भेज दूंगी, एक मेटा एनालिसिस भी भेज दूंगी आपको। क्लियर है सभी को? कोई क्वेश्चन है तो पूछ पूछ लीजिए अभी।
मेटा एनालिसिस के लिए सिस्टमेटिक रिव्यू करना ही पड़ेगा।
हाँ, मेटा एनालिसिस के लिए आपको सिस्टम, देखिए जब मैंने आपको सर्च करना बताया था ना, गूगल में सर्च कैसे करते हैं, ठीक है, तो हर सर्च में देखिएगा एक एडवांस सर्च का ऑप्शन होता है, ठीक है। तो जब हम सिस्टमैटिक रिव्यू करते हैं तो हम वो कीवर्ड बनाते हैं तो हम एडवांस सर्च करते हैं। ये ये सर्च करने का तरीका अलग होता है। आप देखिएगा गूगल स्कॉलर पे देखिएगा, या नहीं तो फिर आपको एक नीचे जो है ऑप्शन मिलेगा, बिल्कुल छोटा सा लिखा रहेगा, पबमेड में देखिएगा, पबमेड में बहुत अच्छे से दिखता है वो। जब आपको जहाँ पे सर्च का ऑप्शन है ना, उसके नीचे एकदम छोटा सा लिखा रहेगा एडवांस सर्च। तो जैसे ही आप एडवांस सर्च पे क्लिक कीजिएगा, वो खुद आपसे पूछ, बहुत सारा ऑप्शन देगा आपको, ठीक है। आ, उसको पीको फ्रेमवर्क बोलते हैं, वो अभी आप मत समझिए, बहुत डीप में हो जाएगा नहीं तो, ठीक है। पीको मतलब होता है कि पेशेंट इंटरवेंशन, फिर उसके बाद मीन्स ये सर्च का ऑप्शन, मतलब इसमें जो है ना हम आ, जब भी हम पबमेड में एडवांस सर्च करते हैं तो उसमें खुद ब खुद ऑप्शन आता है कि ये आपका कौन होगा, पेशेंट कौन होगा, इंटरवेंशन क्या है आपका। वो सर्च आ, हम उस तरह नहीं कर सकते जो हम कीवर्ड बना के मैं उस दिन दिखाई थी ना। अगर मुझे सिस्टमेटिक रिव्यू करना है तो मुझे एडवांस सर्च करना होता है, वो सर्चिंग ऑप्शन फिर अलग है, ठीक है। तो ये नैरेटिव रिव्यू, सिस्टमैटिक रिव्यू और मेटा एनालिसिस, ये तीन तरह का रिव्यू आर्टिकल है। इसमें कोई एक्सपेरिमेंट नहीं होता है, कोई कुछ नहीं मिलेगा, बस इसमें सारा पेपर का खेल है कि अगर एक कोई एक्सपर्ट है तो वो अपना पेपर खुद ही लिख रहा है, क्योंकि उसको खुद उस पे, उस पे, उस उसकी जो है मतलब उसको सब कुछ पता है उसके बारे में, ठीक है। तो वो इसलिए उसको लिख रहा है वो। तो इसको बहुत अच्छा ही माना जाता है नैरेटिव रिव्यू को, क्योंकि क्या होता है कि इसमें कोई जो है आ, कोई सिस्टमेटिक मेथड नहीं फॉलो कर रहे हैं ना हम। जैसे मान लीजिए कोई एक्सपर्ट है, हो सकता है वो गलत भी तो कर सकते हैं, लेकिन जहां यहाँ पे पचास पचहत्तर पेपर हम सर्च करके काम कर रहे हैं, तो इसको बहुत एक्यूरेट, सिस्टमेटिक रिव्यू को बहुत अच्छा माना माना जाता है, क्योंकि इतने सारे रिसर्चर का पेपर रिफाइन होकर के तब एक रिव्यू आर्टिकल बनता है आपका। तो इसीलिए सिस्टमेटिक रिव्यू को अच्छा माना माना जाता है और मेटा एनालिसिस को उससे भी अच्छा माना जाता है, क्योंकि इसमें जो है हम स्टैटिस्टिकल एनालिसिस करते हैं, और सिस्टमेटिक रिव्यू और मेटा एनालिसिस जो करते हैं ये एडवांस सर्च के ऑप्शन से होता है, ठीक है।
मैम तो ये जो रिव्यू वाला थिंग है ये सब मतलब थियोरेटिकल रिसर्च है।
हाँ, ये सारा थ्योरेटिकल रिसर्च है। अगर मान लीजिए आपको पीएचडी एक सिस्टमेटिक रिव्यू से भी आप कर कर सकते हैं। मान लीजिए कि आपको पीएचडी करना है तो आप एक सिस्टमेटिक रिव्यू करके भी, हाँ
सिस्टमेटिक रिव्यू से कर ज्यादातर लोग सिस्टमैटिक रिव्यू करते होंगे ना क्योंकि वो ज्यादा टफ है और उससे ज्यादा वैलिड भी मानते हैं।
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल, सिस्टमैटिक रिव्यू जो है बहुत अच्छा माना माना जाता है, और आप एक पीएचडी जो है अपना एक सिस्टमैटिक रिव्यू करके भी कर सकते हैं। जरूरी नहीं है कि आपको एक्सपेरिमेंटल रिसर्च ही करना हो, एक सिस्टमैटिक रिव्यू से भी आपका पीएचडी हो जाता है, ठीक है।
अ,
और फिर हाँ बताइए।
मैम एक और क्वेश्चन लास्ट क्लास से रिलेटेड है। अ, आपने बताया कि फ्रंटियर करके जो एक पब्लिशर है, तो मैम ये जी, ये जो फ्रंटियर है ये प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है या फिर ये कोई गवर्नमेंट अथॉरिटी है जो ये अ, देखता है कि जो पेपर्स हैं जो सही है, वैलिडेट है और नहीं?
हाँ हाँ। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। ये क्या ये फॉरेन का जन जर्नल है। जैसे कि हमारा जितना भी यूनिवर्सिटी है ना, जैसे मेरे यूनिवर्सिटी से भी YOGA जर्नल निकलता है, उसको इंटरनेशनल आईजॉय बोलते हैं, इंटरनेशनल जर्नल ऑफ YOGA, ठीक है। एक कैवल्य धाम है, वहां से भी निकलता है, उसको योग मीमांसा बोलते हैं। तो ये सब इंडियन भी जर्नल है और फॉरेनर, ये जो फ्रंटियर है ये फॉरेन का जर्नल है, ये हमारा नहीं है, ये इंटरनेशनल जर्नल है, ठीक है।
पर मैम इनकी अ, मतलब अ, इनका अथॉरिटी जैसे आप इस इसने अगर किसी को रिट्रीट रिट्रैक्ट किया तो ऑब्वियसली को हटाना पड़ेगा अपना पेपर या ये, तो जो इन पब्लिश होते हैं वो उनको रिव्यू करते हैं दोबारा से या सबके लिए इनकी अथॉरिटी होती है?
हाँ हाँ बिल्कुल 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 ना। अब जैसे मार्केट रिव्यू कर रहे हैं, ठीक है, रिट्रैक्शन ऑफ पेपर जो है हर जर्नल करती है, हर जर्नल करती है कि उनको वो दे, अगर मान लीजिए कि मेरे यूनिवर्सिटी से निकलता है IJoy, international journal of yoga, ठीक है, तो अब मैं अगर मुझे लगा, अगर मैं उस उस फील्ड में एक्सपर्ट हूँ और मुझे लगा ये जो पेपर में दिया हुआ है वो गलत दिया हुआ है, ऐसा हो ही नहीं सकता, ठीक है, तो मैं उस पर क्लेम करूंगी ना कि ये कैसे छाप दिया आपने, ये तो हो ही नहीं सकता,
हम्म।
ठीक है। तो मैं ये जर्नल, ये मैं फ्रंटियर हो या जो भी हो, उनसे पूछूंगी, मैं उनको मेल करूंगी कि भाई तुम कैसे छाप दिए, ये तो हो ही नहीं सकता, ये पेपर तो छपना ही नहीं चाहिए था, ऐसा तो हो ही नहीं सकता है। तो फिर क्या होगा उस पर, फिर जो है आ, मतलब स्टेप्स लिए जाएंगे, जो भी उनका होता हो, इतना डिटेल में मुझे भी नहीं पता। उसके बाद फिर ये सारी चीजें होती है कि इसको हटाओ अब यहाँ से, मतलब मतलब ये जो है आ, उनका खुद का कमेटी होता है, खुद मतलब जो भी जर्नल वाले होते हैं ना, उनका खुद का एक आ, आ, मतलब एक्सपर्ट पैनल होता है, पीयर रिव्यू बोलते हैं उसको, ठीक है, उनका खुद का एक एक्सपर्ट पैनल होता है, फिर वो उस चीज के पास, उनके पास जाता है।
ओके मैम, प्राइवेट अथॉरिटी होती है मतलब ये खुद की।
हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और हर ऑर्गेनाइजेशन का ना आजकल निकलने लगे, मतलब हर ऑर्गेनाइजेशन का एक जर्नल है ही, जो भी यूनिवर्सिटी है ना एक जर्नल निकालती ही निकालती है अपना, ठीक है।
Yes ma'am.
तो ये
ये तो मैम अ, कोई भी क्रॉस चेक कर सकता है ना, कोई भी अ, ये कर सकता है कि ये जो आपने छापा है ये रॉन्ग है, और वो उसको प्रूव कर सकता है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो ये अगर मैं लिख के भेज दूं कि ये तुमने कैसे छाप दिया, ये तो हो ही नहीं सकता, मैं तो इस चीज को मानती ही नहीं हूँ, तो जो उनका पीयर रिव्यू बॉडी है वो उसको फिर से जाएगा उनके पास, फिर से वो इस पे जो है सोच विचार करेंगे कि ये छप कैसे गया, अगर ये हो नहीं सकता था तो ये छपा कैसे। फिर उनको रिप्लाई देना पड़ता है जनरल वाले को कि हमने छापा क्यों, ये एक बहुत बड़ा प्रोसीजर है, मतलब ऐसा नहीं है कि जो है आपका एक बार छप गया, आपको डिग्री मिल गया तो आप निश्चिंत हो गए। अगर कुछ पाँच साल, सात साल, दस साल, आपको सात साल तक तो अपना डेटा रखना ही चाहिए जो भी आपने किया है, क्योंकि कभी भी आपसे पूछा जा सकता है कुछ भी। ठीक है, ये चीज होता है। I think time हो गया ना।
मैम आप एस तो आप ऐसा बैंगलोर से कर रहे हैं पीएचडी?
हाँ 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 हाँ
ओके।
ठीक है, तो ये हो गया, सबको समझ में आ गया?
Ma'am one more last thing
देखिए हाँ, बताइए। हम्म।
ma'am जैसे uh, जैसे आपने बोला कि हम एक्सपर्ट को जब अप्रोच करते हैं तो क्या इसके लिए हमें उनकी पहले से एक राइटिंग कंसर्न लेना पड़ता है या डायरेक्टली मेल के थ्रू अप्रोच कर सकते हैं और वेट करें कि वो रिप्लाई करे?
हाँ हाँ, आप आपने अगर मान लीजिए कोई, जैसे मान लीजिए हमने अभी पेपर पढ़ा, ठीक है, ये पेपर पढ़ के अगर आपको लगता है कि नहीं ये प्रैक्टिस नहीं होना चाहिए या या ये नहीं तो हो ही नहीं सकता, ठीक है, तो आप जर्नल से पूछिए कि ये पेपर आपने छापा कैसे, क्योंकि जर्नल भी अगर पब्लिश करती है ना तो उनके पास भी पीयर रिव्यू मतलब एक्सपर्ट कमेटी होती है उस टॉपिक पे, वो जब अप्रूव करती है तभी जाके वो आगे पेपर में जो है आपका पब्लिश होता है।
मैम जैसे मैं कैवल्य धाम से ही हूँ तो मैंने योग मीमांसा पढ़ी है, तो मैम उसमें कई कुवलयानंद जी ने जितने भी पेपर पब्लिश किए तो उन्होंने उसमें मतलब उनके लेटर्स भी छपे हुए हैं कि उन्होंने पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी के पर्सन को कांटेक्ट किया, अप्रोच किया कि आप पढ़ो, देखो ये ये हमारी रिसर्च है, ये ये इसके रिजल्ट्स हैं।
हाँ हाँ। हम्म।
तो ये ऐसा अभी भी यही सिस्टम होता है क्या कि हम सेल्फ से किसी को अप्रोच करके उनको बोल सकते हैं कि आप एक बार इसकी रिव्यू कीजिए, देखिए?
हम्म। नहीं नहीं, एक्चुअली क्या होता है, जैसे मान लीजिए मैं जर्नल हूँ, ठीक है, आपने मुझे भेजा, ठीक है, तो मेरे पास क्या है ना, एक्सपर्ट पैनल है, हर टॉपिक पे एक्सपर्ट पैनल है, एंगर पे भी है, YOGA पे भी है, डायबिटीज पे भी है। फिर मैं क्या करूंगी, उनको फॉरवर्ड करूंगी कि ये पेपर आया हुआ है, अब ये आप देखो। फिर वो जब एक्सपर्ट पैनल में भी, जैसे मान लीजिए डायबिटीज में पांच लोग बैठे हुए हैं, पांच लोग अपना अपना सजेशन देंगे कि हाँ, जब हम पेपर सबमिट करते हैं तो कभी कभी ऐसा भी होता है कि दो पेज के पेपर में ना चालीस पेज का कमेंट आ जाता है। तो हर रिसर्च, हर जो वहां पे बैठे हुए हैं ना एक्सपर्ट पैनल में, हर लोग आपको कमेंट देते हैं कि यहाँ ऐसा होना, ये पांच तरह के लोग, मतलब मैं तो पांच एग्जाम्पल दे रही हूँ, हो सकता है इससे ज्यादा होते हो, वो आपको कमेंट देते हैं आपके पेपर में और उस कमेंट का आपको जवाब देना पड़ता है। और या नहीं तो ऐसा होता है कि वो पहले ही मना मना कर देते हैं कि हम तो आपका पेपर छाप ही नहीं सकते, आपका पेपर छपने लायक ही नहीं है। ठीक है, तो हाँ।
मैम मैम कोई जनरल चुका है, अगर हमें ऑब्जेक्शन है या ये चीजें नहीं हो सकती तो उसके लिए भी तो हमारे पास वैलिड प्रूफ होना चाहिए ना कि हम किसी पे ऑब्जेक्शन वैसे ही तो।
हाँ हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल, वो वैलिड प्रूफ होना चाहिए आपके पास भी, यानी तो आप उसी फील्ड पे रिसर्च किए हुए हो, आप भी एक रिसर्चर हो और आपने मान लीजिए डायबिटीज पे किया है और जो आपने आप जो पढ़ रही हैं, जो आपको लग रहा है कि ये सही नहीं है, ऐसा नहीं हो सकता है, तो आप उस जर्नल वाले को लिख के पूछिएगा कि कैसे छप गया, मैं इस चीज को नहीं, फिर आप पूरा मेल करेंगे उनको कि आप क्यों नहीं मानते, आपको जस्टिफिकेशन देना होगा अपना।
तो फिर क्या करते हैं, उस पेपर को हटा हटा दिया जाता है। फिर अगर मतलब ऐसा पाया जाता है कि नहीं ये फॉल्स था या ऐसा नहीं हो सकता है, जो भी रीजन हुआ हो, तो उसको डिट्रैक्ट कर दिया जाता है, वहां से हटा दिया जाता है।
मैम यही पूछी थी कि डायरेक्ट मेल करते हैं, सीसी में किसी कंसर्न अथॉरिटी को रखते हैं इसके लिए?
नहीं नहीं, डायरेक्ट डायरेक्ट हर मेल का जो है ना आपके पास डायरेक्ट ये रहता है, मतलब आपका जो आप सर्च कीजिएगा, क्या सर्च कीजिएगा ये देखिए गूगल पे सर्च कीजिएगा कि जो भी जर्नल है ना, जैसे मान लीजिए फ्रंटियर है, उसमें फ्रंटियर लेके ऑथर्स गाइडलाइन जो है आप सर्च कीजिएगा, तो ऑथर्स गाइडलाइन में जो है ना आपको सारा वो गाइडलाइन दिखेगा कि एक पेपर में क्या क्या, सबका गाइडलाइन अलग अलग होता है पेपर का, सारे पेपर का, तो उसमें आपको गाइडलाइन दिखेगा कि इस पेपर को आपको कैसे लिखना है, पहले क्या आना चाहिए, उसके बाद क्या आना चाहिए, किस फॉर्मेट में होना चाहिए, ये सारा कुछ लिखा होता है, उसको फॉलो करना होता है प्रॉपर रिसर्चर को। ठीक है, हाँ, तो आप एक बार सर्च करके देखिएगा ऑथर्स गाइडलाइन, आपको खुद ही पता चल जाएगा। हर हर जर्नल का ऑथर गाइडलाइन होता है, तो जब आप ऑथर्स गाइडलाइन देखेंगे तो उसमें सब कुछ दिया होता है और उसमें ईमेल भी दिया होता है कि आपको किस किसके इसमें ईमेल करना है। फिर आपको जब आपको लगता है कि नहीं उस गाइडलाइन के हिसाब से आपका पेपर रेडी है, तो हमें ईमेल करना होता है। फिर अगर रिजेक्शन आती है तो दो तीन दिन में ही रिजेक्शन आ जाता है, और मान लीजिए कुछ पेपर में कमेंट वगैरह है तो उस कमेंट का फिर हमें रिप्लाई करके भेजना होता है। ठीक है, ऐसे होता है काम। आपका लिटरेचर रिव्यू ऑर्गेनाइजेशन देखिए दिया, और सॉरी ऑर्गेनाइजर दिया हुआ है, title, journal, year, author, problem, method, procedure, finding, conclusion. ठीक है, significance of the research problem, title आपको बता दिया जो पहला आपका रहता है, जर्नल का नाम आपको बता दिया था मैंने, उसमें ईयर, ऑथर सब कुछ दिया रहता है, किस प्रॉब्लम पे हुआ है वो आपके टॉप उसके टाइटल से ही पता चल जाएगा कि किस प्रॉब्लम पे ये है। ठीक है, मैं स्टडी है तो वही जो है एक्सपर्ट ये लिया गया है, फिर वैलिडेशन हुआ है, फिर ये मतलब ये प्रोसीजर मेथड आपका एक ही हो गया। फाइंडिंग कि जो है मेरा जो मॉड्यूल है वो बहुत अच्छा काम किया, उसके ऊपर कोई दिक्कत नहीं हुई। कंक्लूजन हमेशा वेरिएबल पे निकलता है, लेकिन छोटे स्टडी में कंक्लूजन में अगर आपको लिखना है तो आपका फाइंडिंग कंक्लूजन लगभग एक ही होता है छोटे स्टडी के लिए। ठीक है, सिग्निफिकेंस रिसर्चर प्रॉब्लम, अब जैसे मान लीजिए एंगर पे प्रॉब्लम थी, ठीक है, तो ये आपका कैसे मतलब जो है इसका सिग्निफि मतलब वो जो मॉड्यूल बना, ठीक है, वो सिग्निफिकेंस कैसे हुआ, या आप उसको ये आपको खुद का अपना लिखना होगा, यानी तभी आप इसको रहने दीजिए, ये मैं थोड़ा और रिसर्च पढ़ा दूंगी तो फिर मैं आरसीटी वाले में दूंगी आपको, ये आप रहने दीजिए सिग्निफिकेंस टू रिसर्चर प्रॉब्लम। ठीक है, ये जब हम आरसीटी स्टडी पढ़ाऊंगी तब मैं आपको दूंगी ये वाला करने के लिए। अभी फिलहाल आप कंक्लूजन तक ही कीजिए, टाइटल लिखिएगा, जर्नल, ईयर, ऑथर लिखिएगा, कॉलम बनाना है सबका, प्रॉब्लम किस प्रॉब्लम पे डिस्कशन हुआ है, मेथड प्रोसीजर क्या था, फाइंडिंग क्या था, कंक्लूजन क्या था। ठीक है, ये है आपका इतना। ये तो चलिए मैं वो आपको अभी थोड़ा सा टाइम दीजिए तो फिर इसको मैं ये खत्म खत्म कर दूंगी इसको भी।
सैंपल साइज वगैरह हो गया था, ये सैंपल साइज। अच्छा देखिए, पायलट स्टडी के बाद हम सैंपल साइज कैलकुलेशन करते हैं। ये मैं आपको नहीं पढ़ाई हूँ ना अभी, इफेक्ट साइज, पावर टेल, ये सब, ये सब मैं आपको बाद में पढ़ाऊंगी।
मैम।
एक्चुअली क्या होता है कि सैंपल साइज कैलकुलेशन, हम लोग सैंपल साइज समझते हैं ना कि मेरे रिसर्च के लिए मेरा सैंपल कितना होना चाहिए, उसको सैंपल साइज बोलते हैं। अब जैसे मान लीजिए मुझे स्कूल के बच्चों पे करना है, मुझे पता होना चाहिए ना कि मैं पचास पे करूंगी, सौ पे करूंगी, कितने पे करूंगी, तो वो सैंपल साइज हुआ मेरा। तो सैंपल साइज कैलकुलेशन हम पायलट स्टडी से भी करते हैं। पायलट स्टडी से कैसे करते हैं ये मैं अभी आपको पढ़ाऊंगी। अल्फा क्या होता है, इफेक्ट साइज क्या होता है, पावर टेल, ये सब क्या होता है, ये मैं पढ़ाऊंगी अभी आपको, ठीक है। तब बताऊंगी कि पायलट स्टडी के बाद हम सैंपल साइज कैसे निकालते हैं। लिटरेचर रिव्यू लेकिन कर, करके आइएगा आप, ठीक है। पी वैल्यू ये सब सैम्पलिंग टेक्निक मेरा कंप्लीट हो चुका है, मैं पढ़ा पढ़ा दी हूँ आपको। सैंपल क्या होता है, सैम्पलिंग क्या होता है, प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग क्या है, नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग क्या है, प्रोसीजर क्या है, ये सब सारा सारा कुछ एक बार हमने क्लास में डिस्कस कर लिया। कोई प्रॉब्लम होगा तो पीछे का वीडियो बना हुआ है, वीडियो आप एक बार देख देख लीजिएगा। Variable, independent variable, dependent variable, confounding variable, ये वेरिएबल मैं बहुत अच्छे से पढ़ाई हूँ आपको। ये अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो पीछे का वीडियो दिया हुआ है, ये आप देख के समझ लीजिएगा, मतलब फिर बाद में इस चीज को डिस्कस ना करना पड़े हमें, ठीक है। तो ये आपका ये मेजरमेंट हम लोग अब इसके बाद पढ़ेंगे, जब आ, हमारा ये क्लास जब शुरू करेंगे ना, तो फिर हम थोड़ा थोड़ा स्टैट्स पढ़ना शुरू करेंगे। बस आपका होमवर्क ये है कि आप लोग काम पूरा करके आइएगा, जो मैं आपको होमवर्क दे रही हूँ। लिटरेचर रिव्यू करना बहुत जरूरी है आपके लिए, ठीक है। सभी को समझ में आ गया?
जी मैम।
Yes ma'am.
Ma'am एक चीज अ, जो हम रिलायबिलिटी पढ़ रहे थे तो उसमें हमने फोर टाइप्स ऑफ रिलायबिलिटी था, हमने दो टाइप ही पढ़ा है क्या?
हाँ हाँ हाँ
अ, मतलब हॉलीडेज के बाद दो टाइप के आप बताएंगे या?
हाँ, दो टाइप के मैं जो है ना आपको हॉलीडेज के, वो दोनों छोटे छोटे, उसमें ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, वो एक ही क्लास में कंप्लीट कर दूंगी मैं। जो मेन मेन थे ना, जो आपका क्रॉनबैक अल्फा और जो इंटरलेटर रिलायबिलिटी था, इसको समझने में थोड़ा टाइम लगता है, तो इसीलिए मैं पहले ये करा दी, और आपके YOGA के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए पहले मैं इसको कराना बेहतर समझी।
ओके ओके मैम, इसमें जो थर्ड था इंटरनल कंसिस्टेंसी, इसमें one word is using that split half reliability, तो आपने बोला था जब आप पढ़ा देंगे तब हमको ये समझ में आएगा थर्ड वाला।
हाँ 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 हाँ, स्प्लिट हाफ होता है ना, जैसे कि मान लीजिए कि वो जो स्ट्रांगली एग्री, स्ट्रांगली डिसएग्री, तो इसको क्या करते हैं हम, आ, जब हम क्रॉनबैक अल्फा जब हम कैलकुलेशन करते हैं ना, आ, इस चीज को हम दोनों साइड से लेते हैं। जैसे कि मान लीजिए, अब कैसे समझाऊं मैं आपको, क्रॉम्बैक अल्फा कैसे निकालते हैं उस वीडियो को देखिएगा आप, ठीक है? उसमें बहुत अच्छे से आपको समझ में आएगा, क्योंकि वो जब तक मैं आपको दिखाऊँगी नहीं ना वो नहीं समझ में आएगा। स्प्लिट हाफ इसलिए बोलते हैं क्योंकि उसको हाफ हाफ में हम बांट, जैसे कि आ, मैंने बोला था ना नंबरिंग करते हैं हम five four three two one इस तरह करके, तो वो जो है हम उस नंबरिंग पे जो है स्प्लिट हाफ होता है, मतलब उसको आधा आधा करके जो फॉर्मूला यूज करते हैं ना उसको डिवाइड करते हैं, इसीलिए इसको जो है स्प्लिट हाफ कहते हैं।
Yes.
स्प्लिट हाफ अभी हम फिर से पढ़ेंगे, ये आ, मतलब ये दूसरा आ, अभी जो रिलायबिलिटी में ये बाकी अभी पढ़ना है हमें, ठीक है। यही स्प्लिट हाफ जो है आपका क्रॉम्बैक अल्फा में भी आता है, ठीक है। ये ये चीज है। हम्म बाकी जो भी पेपर भेजूंगी, जो भी लिंक भेजूंगी, लिटरेचर रिव्यू करके आइएगा, थोड़ा कीजिए ज्यादा कीजिए, लेकिन करके आइएगा, ये नहीं कि बिल्कुल भी कुछ भी नहीं करके आइएगा, ठीक है।
Sure. Sure ma'am.
और अपना लिटरेचर रिव्यू का एक काम कर लीजिए, मतलब एक टाइम फिक्स कर लीजिए कि मुझे पंद्रह मिनट एक से सवा एक या दो से तीन, मतलब मुझे ये टाइम मुझे अपने लिटरेचर रिव्यू को देना है, ठीक है, तभी लिटरेचर रिव्यू हो पाएगा आपका, ठीक है। और किसी को कुछ पूछना है? और किसी को भी कुछ पूछना है, कोई डाउट हो किसी का?
मैम आज जो आपने रिव्यूज पढ़ाए, तो ये जो रिव्यूज हैं ये अपने आप में एक रिसर्च है, मतलब कि इस इस टाइप से भी रिसर्च हो सकती है, ऐसा कुछ था ये रिव्यूज जो आप पढ़ाए।
हाँ हाँ। हाँ देखिए तो हाँ देखिए जो नैरेटिव रिव्यू है वो तो कोई एक्सपर्ट ही कर सकता है, ठीक है, वो हम लोग नहीं कर सकते क्योंकि हम लोगों ने कोई भी पेपर अभी तक पब्लिश नहीं किया है, कुछ भी खोज नहीं किया है हमने, ठीक है, तो वो हमारे लिए नहीं है। लेकिन अगर आपको रिव्यू करना है तो आपके लिए कौन सा है, दो ही ऑप्शन बचा, यानी तो सिस्टमेटिक रिव्यू बचा या नहीं तो आपके लिए मेटा एनालिसिस बचा, ठीक है। यानी तो आप सबके पेपर को जो है सिस्टमेटिकली पढ़िए, एक एक पेपर को पढ़ के उसके बाद कंक्लूजन निकालिए, ठीक है, तो वो सिस्टमेटिक रिव्यू करके भी आपका पीएचडी हो जाता है,
ठीक है मैम, thank you.
ठीक है। और किसी का कोई क्वेश्चन हो? चलिए अभी हम कंक्लूड करें फिर। चलिए
Yes ma'am.
ठीक है, चलिए प्रियंका जी आज आप बात करवा दीजिए, prayer, closing prayer।
Yes ma'am. सभी लोग सुखासन पर बैठ जाएंगे। धीरे से दोनों आंखों को बंद करेंगे, हाथों की नमस्कार मुद्रा बनाएंगे। लंबी गहरी श्वास, लंबा गहरा प्रश्वास।
एक साथ प्रार्थना शुरू करेंगे। ॐ पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ॐ शांति शांति शांतिः। धीरे से दोनों हथेलियों को आपस में रब करेंगे, अपने चेहरे पर, मस्तिष्क पर, हाथों पर, बाकी अंगों पर अपने हाथ हथेलियों को फिराएंगे। धीरे से हाथों की नमस्कार मुद्रा बनाएंगे, हथेलियों को खोलकर दर्शन करेंगे। Thank you. ओम तत्सत। Thank you ma'am, thank you all.
Thank you.
Thank you ma'am.
Thank you.
Thank you.
You ma'am.
Thank you ma'am.